This channel does not promote or promotion any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अजय देवगन की सुपरहिट मूवी जिसका नाम है दृश्यम। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस मूवी को budget and box office collection को बताएंगे और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि ये मूवी आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भी ना भूलिएगा। दृश्यम निशिकांत कामत द्वारा निर्देशित 2015 की भारतीय हिंदी भाषा की थ्रिलर फिल्म है। यह फिल्म 2013 में इसी नाम की मलयालम भाषा की फिल्म रीमेक है। फिल्म फिल्म का निर्माण कुमार मंगत पाठक, अर्जित अंधारे और अभिषेक पाठक द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था और इसमें अजय देवगन, तब्बू और श्रिया सरन मुख्य भूमिकाओं में है और इशिता दत्ता और मृणाल जाधव देवगन और सरन की बेटियों के रूप में सहायक भूमिकाओं में है। यह फिल्म में 31 जुलाई 2015 को नाटकीय रूप से रिलीज हुई थी। इसने भारत में 9 से 48 मिलियन और दुनिया भर में कुल एक सौ ग्यारह एक सौ दस से पाँच मिलियन की कमाई की। उत्पादन की लागत के साथ साथ प्रिंट और विज्ञापन की लागत कुल 380 मिलियन थी। संपादन करना और अधिक जानें के इस लेख का कथानक सारांश बहुत लंबा या अत्यधिक विस्तृत हो सकता है। सितंबर 2021 फिल्म की शुरुआत गोवा में नवनिर्मित पेडोलेम में पुलिस स्टेशन में शामिल होने वाले शहर में एक नए पुलिस शर्मा के साथ होती है। एक कांस्टेबल के साथ स्टेशन से गुजरते हुए वह एक दूर के छोर पर बैठते वह एक व्यक्ति को देखते हैं जिसका नाम विजय सालगांवकर है। नया शामिल हुआ पुलिसकर्मी पूछता है कि क्या वह विजय सालगांवकर है, जिसके लिए कांस्टेबल सकारात्मक जवाब देता है। फिल्म फिर फ्लैशबैक में चली जाती है क्योंकि विजय अपनी आंखें बंद कर लेती है। विजय सलगावा सलगांवकर एक अनाथ है जिसने चौथी कक्षा के बाद स्कूल छोड़ दिया। अब वह गोवा में केबल टीवी सेवा चलाने वाले कंटेंट बिजनेसमैन है। उनका विवाह नंदिनी से हुआ है और उनकी दो बेटियां हैं जिनका नाम अंजू उनकी दत्तक बेटी आठवीं कक्षा की छात्रा और अनु एक कक्षा का छह की छात्रा है। उनकी दिलचस्पी सिर्फ फिल्में में देखने में है। उन्होंने फिल्म से सीखे तरीके की मदद से लोगों की मदद करने के लिए अपने क्षेत्र में बहुत प्रसिद्ध और समर्थन प्राप्त किया है। विजय एक सलगावर एक अनाथ है जिसने चौथी कक्षा के बाद स्कूल छोड़ दिया। अब वह गोवा में केबल टीवी से सेवा चलाने के कथित बिजनेसमैन है। उनका विवाह नंदिनी से हुआ है और उनकी दो बेटियाँ हैं, जिनका नाम अंजू उनकी दत्तक की बेटी बारहवीं कक्षा की छात्रा है और अनु एक कक्षा का छात्रा है। उनकी दिलचस्पी सिर्फ फिल्म के देखने में है। उन्होंने फिल्मों में से सीखे तरीकों की मदद के लोगों से मदद करने के लिए अपने क्षेत्र में बहुत प्रसिद्ध और समर्थ प्राप्त किया है। एक प्रकृति शिविर के दौरान जिसमें अंजू भाग लेती है, एक छिपा हुआ सेल फोन कैमरे अंजू को उसके पकड़ते हटाते हुए और बाथरूम में स्नान करते हुए रिकॉर्ड करता है। अपराधी समीर सैम देशमुख गोवा पुलिस के महानिरीक्षक के मीरा देशमुख का पुत्र है। सैम एक दिन यौन संबंधों के लिए अंजू को ब्लैकमेल में करने के लिए आता है। उसी रात उसके घर पर आता है जब नंदिनी भी आती है। इसकी सूचना उनकी बेटी ने दी। नंदिनी सैम से उनके परिवार को अकेला छोड़ने की विनती करती है, लेकिन सैम वीडियो क्लिप को हटाने से इनकार कर देता है जब तक कि उसकी यौन मांग पूरी नहीं हो जाती। नंदिनी उसे अंजू को अकेला छोड़ने के लिए कहती है और सैम कहता है कि वह इस एक शर्त पर करेगा, नंदिनी को उसके साथ यौन संबंध रखना चाहिए। अपमानजनक सेल फोन तोड़ने के प्रयास में अंजू सैम पर एक लीड पाइप के साथ एक स्विंग लेती है, लेकिन वह उसे सिर में मारती है जिससे उसे तुरंत मार दिया जाता है। वे उसके शरीर के छिपावड़े में एक खाद के गड्ढे में गाड़ देती है जिसे अनु द्वारा देखा जाता है। सुबह जब वह काम से लौटता है तो नंदिनी विजय को घटना का घटना के बारे में बताती है और वह अपने परिवार को पुलिस से बचाने के एक तरीका खोजता है। वह टूटे हुए सेल फोन को हटा देता है और सैम की कार का निपटान करता है, जिसे सब इंस्पेक्टर लक्ष्मीकांत गायतोंडे द्वारा देखा जाता है, जो विजय के खिलाफ है। अगले दिन विजय अपने परिवार को पणजी की यात्रा पर ले जाता है, जहां वे एक आश्रम जाते हैं, एक फिल्म देखते हैं।
और एक रेस्तरां में भोजन करते हैं। लेकिन मीरा को पता चलता है कि उसका बेटा लापता हो गया है। एक जांच शुरू करती है। प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार को पूछताछ के लिए बुलाती है। यह भविष्यवाणी करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी। विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेषित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी अपनी कहानियों पर अड़ा अड़ा रहता है और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पंजीम यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उन प्रतिष्ठानों के मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना के दिन विजय ने टिकट और बिल ले लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था। इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों अनजाने में झूठ बोल रहा था। मीरा सलगवार परिवार को गिरफ्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए कबूल कर क्रूर बल का उपयोग करती है। इस बीच मीरा को सैम के दोस्तों एलेक्स से सैम और अंजू को उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते देखा है। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों को एक कुत्ते का शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों का शारीरिक शोषण किया, जिसे क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया, लेकिन विजय ससुराल वाले जवाब कार्रवाई करते हैं और एक भीड़ गायतोंडे के पीटने के लिए उठ खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे के निलंबित कर दिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच टीम को स्थानांतरित किया कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए उसे बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य है उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश वीडियो क्लिप और उनके बेटे के अशिष्ट और विकृत व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं। वे यह भी बताते हैं कि वे मीरा के भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय ने गुप्त रूप से सैम को मारने की बात कबूल कर ली। वह माफ़ी भी माँगता है और उन्हें समझता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय के आंखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह नवनिर्मित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बनाया जा सकता है और वह निश्चित रूप से पता लगाएगा। जिस बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने विश्वासियों की रक्षा करेगा। एक फ्लैशबैक खेलता है जब विजय वर्तमान समय में पुलिस स्टेशन से बाहर निकलता है, यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव को दफनाया था, जबकि वह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है और फिल्म अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है। फेंकना उत्पादन कर। अक्टूबर 2014 में यह घोषणा की गई थी कि सैफ अली खान मुख्य भूमिका निभाएंगे और 2013 में मलयालम प्रवृत्ति में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। ऐसी भी खबरें थीं कि अक्षय कुमार मुख्य भूमिका निभाएंगे, लेकिन नवंबर 2014 में यह घोषणा की गई कि अजय देवगन 2013 की फिल्म दृश्यम की हिंदी रीमेक है रीमेक में अभिनय करेंगे, जिसे वायाकॉम अठारह मोशन द्वारा निर्मित किया जाएगा। चित्रमाला स्टूडियो के सहयोग से और निशिकांत कामत द्वारा निर्देशित। तब योजनाएं थीं कि देवगन 2013 की फिल्म में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। बाद में यह घोषणा की गई कि तब्बू एक पुलिस वाले मीरा देशमुख की भूमिका निभाएंगी और श्रिया सरन अजय देवगन की पत्नी की भूमिका निभाएंगी। फिल्म में संपादन करना। फिल्म के लिए प्रधान फोटोग्राफी फरवरी 2015 में शुरू होने वाली थी।
वायकॉम अठारह मोशन की पिक्चर्स के मुख्य परिचालन अधिकारी अर्जित आधारे ने कहा, दृश्यम एक प्रतिष्ठित फिल्म है जो आपको देखने के बाद लंबे समय तक मंत्रमुग्ध और उत्सुक रहती है। इसका बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड मलयालम और तेलुगु अपने लिए बोलते हैं। अभिनेता अजय देवगन अपनी आगामी फिल्म शिवाय के लिए बर्फ के दृश्यों की शूटिंग के लिए कनाडा में थे, लेकिन हाल की बर्फ की स्थिति ने उन्हें उस फिल्म को फिर से शेड्यूल किया और इसके बजाय दृश्यम शुरू करने के लिए भारत लौट आए। फिल्म का पहला बीस दिवसीय शूटिंग शेड्यूल तेरह मार्च 2015 को गोवा में शुरू हुआ और एक अप्रैल 2015 को समाप्त हुआ। फिल्म का दूसरा शेड्यूल अप्रैल के दूसरे सप्ताह में शुरू हुआ। फिल्म का पहला लुक उनतीस मई 2015 को जारी किया गया था। हिंदी रीमेक की घोषणा पर फिल्म निर्माता एकता कपूर ने मलयालम फिल्म के निर्माताओं को कानूनी नोटिस भेजा है। एकता कपूर ने जापानी लेखक केंगो हिगशिनो की किताब the devotion of inspector X के फिल्म अधिकार हासिल कर लिए और उनकी कानूनी हासिल कर लिए और उनकी कानूनी की टीम ने दावा की दावा किया, दृश्यम उपन्यास का एक फिल्म रूपांतरण है जिसके लिए उन्होंने अधिकार खरीदे। हालांकि मूल्य दृश्यम की निर्देशक और पटकथा लेखक जीतू जोसेफ ने इस बात इनकार किया कि उनकी फिल्म जापानी उपन्यास और फिल्म का रूपांतरण यह प्रति है। टीकाकार नंदिनी रामनाथ ने उल्लेख किया कि कैसे जापानी उपन्यास द्वारा मामूली प्रेरणा से इनकार करना अंदर की फिल्म की कहानी के समानांतर है, क्योंकि जीतू जोसेफ की उपलब्धि एक बुद्धिमान अवधारणा को उठाने के इसे इतनी प्रभावी ढंग से स्थानांतरित करने में निहित है कि लिंक जापानी उपन्यास के लिए तक तक तब तक कमजोर दिखाई देती है जब तक कि बारीकी से जांच की गई। दृश्यम एक पूर्ण अपराध के बारे में एकदम सही अपराध है और इसके निर्देशक की एलिबी लगभग उतनी ही वायुरोधी है जितनी कि इशिगामी ने आयुष को और मिसाते के लिए बन गई बनाने के लिए बनाई है। दृश्यम को उत्तर प्रदेश में कर मुक्त घोषित किया गया था।
दृश्यम की संगीत विशाल भारद्वाज ने दिया है और बोल गुलजार ने लिखे हैं। एस किंग द्वारा किया गया कार्बन कॉपी नामक एक गीत सात जुलाई 2015 को जारी किया गया था। दृश्यम संगीत अधिकार की म्यूजिक कंपनी द्वारा अधिग्रहित किए गए हैं। दृश्यम इकतीस जुलाई 2015 को भारत में तेईस सौ पैंसठ स्क्रीनों पर रिलीज हुई थी। स्वागत समारोह आलोचनात्मक स्वीकार्यता। The times of India की मीना अय्यर ने फिल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, इसे एक suspense drama with a nail biting climax बताया। अय्यर ने सलगांवकर परिवार के कुछ लोगों के लिए कास्टिंग विकल्पों की आलोचना की, लेकिन देवगन और तब्बू के प्रदर्शन की प्रशंसा की। अजय, जो यहां शिकार में संरक्षक पिता की अप, अपनी भूमिका में चमकता है, तब्बू अपने शिकारी के रूप में उत्कृष्ट है। हालांकि इंडियन एक्सप्रेस ने रीमेक को पाँच में से ढाई स्टार दिए और देवगन और श्रिया सरन के बीच की केमिस्ट्री में दोष पाया, जो उनके किरदार की पत्नी की भूमिका निभा रहे हैं। इंडियन एक्सप्रेस ने देवगन के प्रदर्शन को शिखर और तब्बू के प्रदर्शन को अप एंड ऑन के रूप में वर्णित किया, यह टिप्पणी करते हुए कि वह कई बार कठोर हो जाती है। हिंदुस्तान टाइम्स के रोहित वत्स ने फिल्म को आश्चर्यजनक मनोरंजक के किनारे की सीट चौंकाने वाला मनोरंजन की बताते हुए इसे पाँच सितारे में से साढ़े तीन सितारे को मूल्यांकन किया। सस्पेंस थ्रिलर के रूप में सफल होने के लिए वत्स ने फिल्म की प्रशंसा की। रेडिफ के राजा सेन ने फिल्म को पाँच सितारे में से ढाई सितारे की रेटिंग दी, यह देखते हुए कि फिल्म की गति बहुत धीमी गति से शुरू होती है। सेन ने तब्बू के चरित्र को इंस्पेक्टर जनरल नायर ने के रूप में बदमाश सुपरस्टार के रूप में वर्णित किया, लेकिन कुल मिलाकर महसूस किया कि फिल्म बेकार ढंग से लिखी गई है। स्वाद के साथ जो लड़की का लगता है। इसके विपरीत बॉलीवुड हंगामा ने फिल्म को पाँच में से चार सितारे दिए और नहीं सेन के समान गति और स्क्रिप्ट की समस्या पर ध्यान दें। फिल्म में एक भी क्षण नहीं है जिसमें कोई अंतराल नहीं है। जहां तक तड़का हुआ पटकथा अप्रसिद्ध है। यह हर आप जानते हैं कि क्या हुआ था, लेकिन फिर भी आपको एक सवारी के लिए जाया जाता है और आप उस पर विश्वास करना शुरू कर देते हैं। लेकिन ग्लैमर के मार्टिन ने डिसूज़ा ने इसे पाँच में से चार स्टार दिए और कहा, दृश्यम एक स्पॉट ऑन क्राइम थ्रिलर जिसमें कुछ दिल से आपके मुँह क्षण है। यह पोडोलिम नामक एक बाने गांव में स्थापित है। उत्तरी गांव की पूरी पटकथा के बारे में संतोषजनक बात यह है कि विजय पर्दे पर जो कर रहे हैं वही आप अपने परिवार के लिए करेंगे। कुछ भी काम नहीं, आखिरकार परिवार ही हमारे पास है। सुभाष के झा ने के इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, निशिकांत कामत की दृश्यम एक पूर्ण विजेता है। यह न केवल एक उल्लेखनीय गूंजने वाला रीमेक है, बल्कि एक अनूठा स्टैंड अलोन अनुभव भी है। गल्फ न्यूज की सुचित्रा बाज बाजपेयी चौधरी ने इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, कहानी में कोई ढीली सिले ढीली सिरे नहीं है। हर चरित्र, हर स्थिति सुनियोजित है और पूर्णता के लिए कल्पना की जाती है। पृष्ठभूमि स्कोर की एक गीत के बावजूद विचारोत्तेजक है। पात्रों के आघात को उजागर उजागर करने के लिए उल्लेखनीय रूप से भूलने योग्य लग रहा था। The free press की जनरल अफेयर्स ब्यूरो ने कहा, क्लाइमेक्स बहुत ही शानदार और देखने लायक है और इंतजार करने लायक है। अभिनय लिहाज से अजय बहुत अच्छी है, साथ ही तब्बू भी श्रिया और बेटियों ने भी शानदार अभिनय किया है और अपने किरदारों के साथ न्याय किया है। फिल्म का निर्देशन और पटकथा बहुत अच्छी है, जबकि संगीत ठीक है। मैं कहूंगा कि फिल्म अवश्य देखनी चाहिए। समीक्षा समूह के वेबसाइट रॉटन टोमेटोज ने बताया कि अस्सी समीक्षकों ने पैंसठ दस औसत रेटिंग के साथ पंद्रह समीक्षाओं के आधार पर फिल्म को सकारात्मक समीक्षा दी है। अपने पहले सप्ताह के अंत तक दृश्यम ने लगभग चार सौ तिरसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। फिल्म ने घरेलू बॉक्स ऑफिस पर तेरह दिनों में छह सौ उनतीस मिलियन की कमाई की। अपने दूसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग चौंसठ सत्रह करोड़ मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने तीसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग छह सौ सतासी मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने पांचवें सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ सत्तावन मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने छठे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ पैंसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। इसने अपने रन के अंत तक भारतीय बॉक्स ऑफिस पर कुल इक्यानवे सत्तानवे करोड़ की मिलियन की भारत की कमाई की। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फिल्म ने सात हफ्तों में से एक सौ पचपन मिलियन यूएस मिलियन की संग्रह किया और दुनिया भर में कुल मिलाकर ग्यारह बिलियन की यूएस चौदह मिलियन की कुल कमाई तक पहुंच गई।
परिणाम निष्पादन करना। मूल मलयालम फ़िल्म दृश्यम के सीक्वल की शानदार सफलता के बाद एक सीक्वल की पुष्टि और घोषणा की गई जो फरवरी 2021 में रिलीज़ हुई थी। रीमेक प्रीक्वल का निर्देशन निशिकांत का, कामत ने किया था, लेकिन अगस्त 2020 में उनकी मृत्यु के बाद रीमेक सीक्वल का निर्देशन निर्माता कुमार मंगत पाठक के बेटे अभिषेक पाठक करेंगे। पाठक करेंगे। रीमेक के सीक्वल, जिसका शीर्षक दृश्यम भी है, में प्रीक्वल के से पूरी कास्ट होगी। अजय देवगन, तब्बू, श्रिया सरन, इशिता दत्ता, मोनाल राघव और रजत कपूर अक्षय खन्ना के साथ साथ अपनी अपनी भूमिकाओं को दोहराएँगे। रीमेक सीक्वल की भूमिका फोटोग्राफी फरवरी 2022 में शुरू हुई और फ़िल्म 21 जून 2022 को हैदराबाद में लपेटी गई है। यह 18 नवंबर 2022 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज़ होगी। प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार के पूछताछ के लिए बुलाती है। यह भविष्य करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी, विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी अपनी कहानियों पर अड़ा रहते हैं और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पंजिम यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उनका परिस्थितियों में मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना दिन विजय ने टिकट और बिल के लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था। इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों को अनजाने में झूठ बोल रहा था। मीरा ने सलगावर के परिवार को गिरफ़्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए कुल बल बल उपयोग करती है। इस बीच मीरा के सैम की दोस्त एलेक्स से सैम और अंजू के उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते हुए देखा। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों के एक कुत्ते से शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों को शारीरिक शोषण किया, जिससे क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया, लेकिन विजय के ससुराल वाले गायतोंडे के पीटने के लिए छट खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे ने निलंबित कर दिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच की टीम को स्थानांतरित कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत से प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है कि उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए से बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश के वीडियो क्लिप और उनके बेटे की आशीष और विरक्त व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं, वे यह भी बताते हुए कि मीरा के भी भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय के गुप्त रूप से सैम की मारने की बात कबूल कर ली। वह भी माफ़ी भी मांगता है और उन्हें समझता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय की आंखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह वर्णित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बना जा सकता है कि वह निश्चित रूप से पता लगाएगा। सी बिंदु और सी बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने शहरवासियों से रक्षा करेगा। एक फ्लैशबैक खोलते हैं जब विजय वर्तमान समय से पुलिस स्टेशन के बाहर निकलता है। यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव के दफनाया था, जबकि यह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है, फिल्म का अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है। लेकिन हेलो दोस्तों, स्वागत लापता हो गया है, एक जांच शुरू करती है। प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार को पूछताछ के लिए बुलाती है, यह भविष्यवाणी करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी। विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी अपनी कहानियों पर अड़ा अड़ा रहता है और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पंजीकृत यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उन प्रतिष्ठानों के मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना के दिन विजय ने टिकट और बिल ले लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था। इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों अनजाने में झूठ बोल रहा था।
मीरा सलगवार परिवार को गिरफ्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए कबूल कर क्रूर बल का उपयोग करती है। इस बीच मीरा को सैम के दोस्तों एलेक्स से सैम और अंजू को उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते देखा है। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों को एक कुत्ते का शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों का शरीर शोषण किया, जिससे क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया, लेकिन विजय ससुराल वाले जवाब कार्रवाई करते हैं और एक भीड़ गायतोंडे के पीटने के लिए उठ खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे के निलंबित कर दिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच टीम को स्थानांतरित किया कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए उसे बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश वीडियो क्लिप और उनके बेटे के अशिष्ट और विकृत व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं। वे यह भी बताते हैं कि वे मीरा के भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय ने गुप्त रूप से सैम को मारने की बात कबूल कर ली। वह माफी भी मांगता है और उन्हें समझता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय के आंखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह नवनिर्मित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बनाया जा सकता है और वह निश्चित रूप से पता लगाएगा। जिस बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने निवासियों की रक्षा करेगा। एक फ्लैशबैक के खेलता है जब विजय वर्तमान समय में पुलिस स्टेशन से बाहर निकलता है, यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव को दफनाया था, जबकि वह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है और फिल्म अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है। फेंकना उत्पादन कर अक्टूबर 2014 में यह घोषणा की गई थी कि सैफ अली खान मुख्य भूमिका निभाएंगे और 2013 में मलयालम प्रवृत्ति में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। ऐसी भी खबरें थीं कि अक्षय कुमार मुख्य भूमिका निभाएंगे, लेकिन नवंबर 2014 में यह घोषणा की गई कि अजय देवगन 2013 की फिल्म दृश्यम की हिंदी रीमेक है रीमेक में अभिनय करेंगे, जिसे वायाकॉम अठारह मोशन द्वारा निर्मित किया जाएगा। चित्रमाला स्टूडियो के सहयोग से और निशिकांत कामत द्वारा निर्देशित। तब योजनाएं थीं कि देवगन 2013 की फिल्म में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। बाद में यह घोषणा की गई कि तब्बू एक पुलिस वाले मीरा देशमुख की भूमिका निभाएंगी और श्रिया सरन अजय देवगन की पत्नी की भूमिका निभाएंगी। फिल्म में संपादन करना। फिल्म के लिए प्रधान फोटोग्राफी फरवरी 2015 में शुरू होने वाली थी। वायाकॉम अठारह मोशन की पिक्चर्स के मुख्य परिचालन अधिकारी अर्जित अंधारे ने कहा, दृश्यम एक प्रतिष्ठित फिल्म है जो आपको देखने के बाद लंबे समय तक मंत्रमुग्ध और उत्सुक रहती है। इसका बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड मलयालम और तेलुगु अपने लिए बोलते हैं। अभिनेता अजय देवगन अपनी आगामी फिल्म शिवाय के लिए बर्फ के दृश्यों की शूटिंग के लिए कनाडा में थे, लेकिन हाल की बर्फ की स्थिति ने उन्हें उस फिल्म को फिर से शेड्यूल किया और इसके बजाय दृश्यम शुरू करने के लिए भारत लौट आए। फिल्म का पहला बीस दिवसीय शूटिंग शेड्यूल तेरह मार्च 2015 को गोवा में शुरू हुआ और एक अप्रैल 2015 को समाप्त हुआ। फिल्म का दूसरा शेड्यूल अप्रैल के दूसरे सप्ताह में शुरू हुआ। फिल्म का पहला लुक उनतीस मई 2015 को जारी किया गया था। हिंदी रीमेक की घोषणा पर फिल्म निर्माता एकता कपूर ने मलयालम फिल्म के निर्माताओं को कानूनी नोटिस भेजा है। एकता कपूर ने जापानी लेखक केंगो हिगाशिनो की किताब the devotion of inspector X के फिल्म अधिकार हासिल कर लिए और उनकी कानूनी हासिल कर लिए और उनकी कानूनी की टीम ने दावा की दावा किया। दृश्यम उपन्यास का एक फिल्म।
रूपांतरण है जिसके लिए उन्होंने अधिकार खरीदे। हालांकि मूल्य दृश्यम की निर्देशक और पटकथा लेखक जीतू जोसेफ ने इस बात इनकार किया कि उनकी फिल्म जापानी उपन्यास और फिल्म का रूपांतरण यह प्रति है। टीकाकार नंदिनी रामनाथ ने उल्लेख किया कि कैसे जापानी उपन्यास द्वारा मामूली प्रेरणा से इनकार करना अंदर की फिल्म की कहानी के समानांतर है, क्योंकि जीतू जोसेफ की उपलब्धि एक बुद्धिमान अवधारणा को उठाने की इसे इतनी प्रभावी ढंग से स्थानांतरित करने में निहित है कि लिंक जापानी उपन्यास के लिए तक तक तब तक कमजोर दिखाई देती है जब तक कि बारीकी से जांच की गई। दृश्यम एक पूर्ण अपराध के बारे में एकदम सही अपराध है और इसके निर्देशक की एलिबी लगभग उतनी ही वायुरोधी है जितनी कि इशिगामी ने आयुष को और मिसाते के लिए बन गई बनाने के लिए बनाई है। दृश्यम को उत्तर प्रदेश में कर मुक्त घोषित किया गया था। दृश्यम की संगीत विशाल भारद्वाज ने दिया है और बोल गुलजार ने लिखे हैं। एस किंग द्वारा किया गया कार्बन कॉपी नामक एक गीत सात जुलाई दो हज़ार पंद्रह को जारी किया गया था। दृश्यम संगीत अधिकार की म्यूजिक कंपनी द्वारा अधिग्रहित किए गए हैं। दृश्यम इकतीस जुलाई दो हज़ार पंद्रह को भारत में तेईस सौ पैंसठ स्क्रीनों पर रिलीज हुई थी। स्वागत समारोह आलोचनात्मक स्वीकार्यता। The times of India की मीना अय्यर ने फिल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, इसे एक suspense drama with a nail biting climax बताया। अय्यर ने सलगांवकर परिवार के कुछ लोगों के लिए कास्टिंग विकल्पों की आलोचना की, लेकिन देवगन और तब्बू के प्रदर्शन की प्रशंसा की। अजय, जो यहां शिकार में संरक्षक पिता की अप, अपनी भूमिका में चमकता है, तब्बू अपने शिकारी के रूप में उत्कृष्ट है। हालांकि इंडियन एक्सप्रेस ने रीमेक को पाँच में से ढाई स्टार दिए और देवगन और श्रिया सरन के बीच की केमिस्ट्री में दोष पाया, जो उनके किरदार की पत्नी की भूमिका निभा रहे हैं। इंडियन एक्सप्रेस ने देवगन के प्रदर्शन को शिखर और तब्बू के प्रदर्शन को अप एंड डाउन के रूप में वर्णित किया, यह टिप्पणी करते हुए कि वह कई बार कठोर हो जाती है। हिंदुस्तान टाइम्स के रोहित वत्स ने फिल्म को आर्जन्य के मनोरंजन के किनारे की सीट चौंकाने वाला मनोरंजन की बताते हुए इसे पाँच सितारे में से साढ़े तीन सितारे को मूल्यांकन किया। सस्पेंस थ्रिलर के रूप में सफल होने के लिए वत्स ने फिल्म की प्रशंसा की। रेडिफ के राजा सेन ने फिल्म को पाँच सितारे में से ढाई सितारे की रेटिंग दी, यह देखते हुए कि फिल्म की गति बहुत धीमी गति से शुरू होती है। सेन ने तब्बू को चरित्र को इंस्पेक्टर जनरल नायर ने के रूप में बदमाश सुपरस्टार के रूप में वर्णित किया, लेकिन कुल मिलाकर महसूस किया कि फिल्म बेकार ढंग से लिखी गई है, स्वाद के साथ जो लड़की का लगता है। इसके विपरीत बॉलीवुड हंगामा ने फिल्म को पाँच में से चार सितारे दिए और नहीं सेन के सामान गति और स्क्रिप्ट की समस्या पर ध्यान दें। फिल्म में एक भी क्षण नहीं है जिसमें कोई अंतराल नहीं है। जहां तक तड़का हुआ पटकथा अप्रसिद्ध है। यह हर आप जानते हैं कि क्या हुआ था लेकिन फिर भी आपको एक सवारी के लिए जाया जाता है और आप उस पर विश्वास करना शुरू कर देते हैं। लेकिन गैलेमसर के मार्टिन ने डिसूज़ा ने इसे पाँच में से चार स्टार दिए और कहा, दृश्यम एक स्पॉट ऑन क्राइम थ्रिलर जिसमें कुछ दिल से आपके मुँह क्षण है। यह पोडोलिम नामक एक बौने गांव में स्थापित है। उत्तरी गांव की पूरी पटकथा के बारे में संतोषजनक बात यह है कि विजय पर्दे पर जो कर रहे हैं वही आप अपने परिवार के लिए करेंगे, कुछ भी कम नहीं, आखिरकार परिवार ही हमारे पास है। सुभाष के झा ने इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, निशिकांत कामत की दृश्यम एक पूर्ण विजेता है। यह न केवल एक उल्लेखनीय गूंजने वाला रीमेक है, बल्कि एक अनूठा स्टैंड अलोन अनुभव भी है। गल्फ न्यूज़ की सुचित्रा बाजपेयी चौधरी ने इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, कहानी में कोई ढीली सिले ढीली सिरे नहीं है, हर चरित्र, हर स्थिति सुनियोजित है और पूर्णता के लिए कल्पना की जाती है। पृष्ठभूमि स्कोर की एक गीत के बावजूद विचार तेज है। पात्रों के आघात को उजागर उजागर करने के लिए उल्लेखनीय रूप से भूलने योग्य लग रहा था। The free press की जनरल अफेयर्स ब्यूरो ने कहा, क्लाइमेक्स बहुत ही शानदार और देखने लायक है और इंतजार करने लायक है। अभिनय लिहाज से अजय बहुत अच्छी है, साथ ही तब्बू भी, प्रिया और बेटियों ने भी शानदार अभिनय किया है और अपने किरदारों के साथ नया किया है। फिल्म का निर्देशन और पटकथा बहुत अच्छी है, जबकि संगीत ठीक है। मैं कहूँगा कि फिल्म अवश्य देखनी चाहिए। समीक्षा समूह के वेबसाइट रॉटन टोमेटोज ने बताया कि 80 समीक्षकों ने पैंसठ दस औसत रेटिंग के साथ पंद्रह समीक्षाओं के आधार पर फिल्म को सकारात्मक समीक्षा दी है। अपने पहले सप्ताह के अंत तक दृश्यम ने लगभग चार सौ तिरसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। फिल्म ने घरेलू बॉक्स ऑफिस पर तेरह दिनों में छह सौ उनतीस मिलियन की कमाई की। अपने दूसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग चौंसठ सत्रह करोड़ मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने तीसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग छह सौ सतासी मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने पाँचवें सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ सत्तावन मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने छठे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ पैंसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। इसने अपने रन के अंत तक भारतीय बॉक्स ऑफिस पर कुल इक्यानवे संतानवे करोड़ की मिलियन की भारत की कमाई की। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फिल्म ने सात हफ्तों में से एक सौ पचपन मिलियन यूएस मिलियन की संग्रह किया और दुनिया भर में कुल मिलाकर ग्यारह बिलियन की यूएस चौदह मिलियन की कुल कमाई तक पहुँच गई। परिणाम निष्पादन करना। मूल मलयालम फिल्म दृश्यम के सीक्वल की शानदार सफलता के बाद एक सीक्वल की पुष्टि और घोषणा की गई, जो फरवरी 2021 में रिलीज हुई थी। रीमेक प्रीक्वल का निर्देशन निशिकांत का, कामत ने किया था, लेकिन अगस्त 2020 में उनकी मृत्यु के बाद रीमेक सीक्वल का निर्देशन निर्माता कुमार मंगत पाठक के बेटे अभिषेक पाठक करेंगे। पाठक करेंगे रीमेक के सीक्वल, जिसका शीर्षक दृश्यम भी है, में प्रीक्वल के से पूरी कास्ट होगी। अजय देवगन, तब्बू, श्रिया सरन, इशिता दत्ता, मृणाल जाधव और रजत कपूर अक्षय खन्ना के साथ साथ अपनी अपनी भूमिकाओं को दोहराएँगे। रीमेक सीक्वल की भूमिका फोटोग्राफी फरवरी 2022 में शुरू हुई और फिल्म 21 जून 2022 को हैदराबाद में लपेटी गई है। यह 18 नवंबर 2022 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज होगी। प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार के पूछताछ के लिए बुलाती है। यह भविष्यवाणी करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी, विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी अपनी कहानियों पर अड़ा रहते हैं और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पंजिम यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उनका प्रतिष्ठानों में मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना दिन विजय ने टिकट और बिल के लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था। इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों को अनजाने में झूठ बोल रहा था। मीरा ने सलगावर के परिवार को गिरफ्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायटोरे सच्चाई को हराने के लिए गायटोरे सच्चाई को हराने के लिए कुल बल बल उपयोग करती है। इस बीच मीरा के सैम की दोस्त एलेक्स से सैम और अंजू के उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते हुए देखा। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों के एक कुत्ते से शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों को शारीरिक शोषण किया, जिससे क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया, लेकिन विजय के ससुराल वाले गायतोंडे के पीटने के लिए छट खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे ने निलंबित कर दिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच की टीम को स्थानांतरित कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत से प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है कि उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए से बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश के वीडियो क्लिप और उनके बेटे की आशीष और विकृत व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं, वे यह भी बताते हुए कि मीरा के भी भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय के गुप्त रूप से सैम की मारने की बात कबूल कर ली। वह भी माफ़ी भी माँगता है और उन्हें समझता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय की आँखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह वर्णित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बना जा सकता है कि वह निश्चित रूप से पता लगाएगा। सी बिंदु और सी बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने शहरवासियों से रक्षा करेगा। एक फ्लैशबैक खोलते हैं जब विजय वर्तमान समय से पुलिस स्टेशन के बाहर निकलता है। यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव के दफनाया था, जबकि यह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है, फिल्म का अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है, लेकिन लापता हो गया के लिए अपने क्षेत्र में बहुत प्रसिद्ध और समर्थन प्राप्त किया है। विजय एक सलगावर एक अनाथ है जिसने चौथी कक्षा के बाद स्कूल छोड़ दिया। अब वह गोवा में केबल टीवी से सेवा चलाने के कथित बिजनेसमैन है। उनका विवाह नंदिनी से हुआ है और उनकी दो बेटियाँ हैं, जिनका नाम अंजू उनकी दत्तक की बेटी बारहवीं कक्षा की छात्रा है और अनु एक कक्षा का छात्रा है। उनकी दिलचस्पी सिर्फ फिल्म के देखने में है। उन्होंने फिल्मों में से सीखे तरीकों की मदद के लोगों से मदद करने के लिए अपने क्षेत्र में बहुत प्रसिद्ध और समर्थन प्राप्त किया है। एक प्रकृति शिविर के दौरान जिसमें अंजू भाग लेती है, एक छिपा हुआ सेल फोन कैमरे अंजू को उसके पकड़ते हटाते हुए और बाथरूम में स्नान करते हुए रिकॉर्ड करता है। अपराधी समीर सैम देशमुख गोवा पुलिस के महानिरीक्षक के मीरा देशमुख का पुत्र है। सैम एक दिन यौन संबंधों के लिए अंजू को ब्लैकमेल में करने के लिए आता है। उसी रात उसके घर पर आता है जब नंदिनी भी आती है। इसकी सूचना उनकी बेटी ने दी। नंदिनी सैम से उनके परिवार को अकेला छोड़ने की विनती करती है, लेकिन सैम वीडियो क्लिप को हटाने से इनकार कर देता है जब तक कि उसकी यौन मांग पूरी नहीं हो जाती। नंदिनी उसे अंजू को अकेला छोड़ने के लिए कहती है और सैम कहता है कि वह इस एक शर्त पर करेगा, नंदिनी को उसके साथ यौन संबंध रखना चाहिए। अपमानजनक सेल फोन तोड़ने के प्रयास में अंजू सैम पर एक लीड पाइप के साथ एक स्विंग लेती है, लेकिन वह उसे सिर में मारती है जिससे उसे तुरंत मार दिया जाता है। वे उसके शरीर के छिपावड़े में एक खाद के गड्ढे में गाड़ देती है जिसे अनु द्वारा देखा जाता है। सुबह जब वह काम से लौटता है तो नंदिनी विजय को घटना का घटना के बारे में बताती है और वह अपने परिवार को पुलिस से बचाने के एक तरीका खोजता है। वह टूटे हुए सेल फोन को हटा देता है और सैम की कार का निपटान करता है, जिसे सब इंस्पेक्टर लक्ष्मीकांत गायतोंडे द्वारा देखा जाता है, जो विजय के खिलाफ है। अगले दिन विजय अपने परिवार को पणजी की यात्रा पर ले जाता है, जहां वे एक आश्रम जाते हैं, एक फिल्म देखते हैं और एक रेस्तरां में भोजन करते हैं। लेकिन मीरा को पता चलता है कि उसका बेटा लापता हो गया है, एक जांच शुरू करती है। प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार को पूछताछ के लिए बुलाती है, यह भविष्यवाणी करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी। विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी अपनी कहानियों पर अड़ा अड़ा रहता है और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पणजी यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उन प्रतिष्ठानों के मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना के दिन विजय ने टिकट और बिल ले लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था। इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों अनजाने में झूठ बोल रहा था। मीरा सलगवार परिवार को गिरफ्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए कबूल कर क्रूर बल का उपयोग करती है। इस बीच मीरा को सैम के दोस्तों एलेक्स, सैम और अंजू को उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते देखा है। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों को एक कुत्ते का शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों का शरीर घोषणा किया, जिसे क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया, लेकिन विजय ससुराल वाले जवाब कार्रवाई करते हैं और एक भीड़ गायतोंडे के पीटने के लिए उठ खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे के निलंबित कर दिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच टीम को स्थानांतरित किया कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए उसे बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश वीडियो क्लिप और उनके बेटे के अशिष्ट और विकृत व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं। वे यह भी बताते हैं कि वे मीरा के भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय ने गुप्त रूप से सैम को मारने की बात कबूल कर ली। वह माफी भी मांगता है और उन्हें समझता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय के आंखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह नवनिर्मित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बनाया जा सकता है और वह निश्चित रूप से पता लगाएगा। जिस बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने विश्वासियों की रक्षा करेगा। एक फ्लैशबैक के खेलता है जब विजय वर्तमान समय में पुलिस स्टेशन से बाहर निकलता है। यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव को दफनाया था, जबकि वह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है और फिल्म अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है। फेंकना उत्पादन कर अक्टूबर 2014 में यह घोषणा की गई थी कि सैफ अली खान मुख्य भूमिका निभाएंगे और 2013 में मलयालम प्रवृत्ति में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। ऐसी भी खबरें थीं कि अक्षय कुमार मुख्य भूमिका निभाएंगे, लेकिन नवंबर 2014 में यह घोषणा की गई कि अजय देवगन 2013 की फिल्म दृश्यम की हिंदी रीमेक है रीमेक में अभिनय करेंगे, जिसे वायाकॉम अठारह मोशन द्वारा निर्मित किया जाएगा। चित्रमाला स्टूडियो के सहयोग से और निशिकांत कामत द्वारा निर्देशित। तब योजनाएं थीं कि देवगन 2013 की फिल्म में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। बाद में यह घोषणा की गई कि तब्बू एक पुलिस वाले मीरा देशमुख की भूमिका निभाएंगी और Shriya Saran अजय देवगन की पत्नी की भूमिका निभाएँगे। फ़िल्म में निष्पादन करना। फ़िल्म के लिए प्रधान फोटोग्राफी फरवरी 2015 में शुरू होने वाली थी। वायाकॉम अठारह मोशन की पिक्चर्स के मुख्य परिचालन अधिकारी अर्जित आधारे ने कहा, दृश्यम एक प्रतिष्ठित फ़िल्म है जो आपको देखने के बाद लंबे समय तक मंत्रमुग्ध और उत्सुक रहती है। इसका बॉक्स ऑफ़िस रिकॉर्ड मलयालम और तेलुगु अपने लिए बोलते हैं। अभिनेता अजय देवगन अपनी आगामी फ़िल्म शिवाय के लिए बर्फ़ के दृश्यों की शूटिंग के लिए कनाडा में थे, लेकिन हाल की बर्फ़ की स्थिति ने उन्हें उस फ़िल्म को फिर से शेड्यूल किया और इसके बजाय दृश्यम शुरू करने के लिए भारत लौट आए। फ़िल्म का पहला बीस दिवसीय शूटिंग शेड्यूल तेरह मार्च 2015 को गोवा में शुरू हुआ और एक अप्रैल 2015 को समाप्त हुआ। फ़िल्म का दूसरा शेड्यूल अप्रैल के दूसरे सप्ताह में शुरू हुआ। फ़िल्म का पहला लुक उनतीस मई 2015 को जारी किया गया था। हिंदी रीमेक की घोषणा पर फ़िल्म निर्माता एकता कपूर ने मलयालम फ़िल्म के निर्माताओं को कानूनी नोटिस भेजा है। एकता कपूर ने जापानी लेखक केंगो हिगाशिनो की किताब the devotion of inspector X के फ़िल्म अधिकार हासिल कर लिए और उनकी कानूनी हासिल कर लिए और उनकी कानूनी की टीम ने दावा की दावा किया, दृश्यम उपन्यास का एक फ़िल्म रूपांतरण है जिसके लिए उन्होंने अधिकार खरीदे। हालाँकि मूल्य दृश्यम की निर्देशक और पटकथा लेखक जीतू जोसेफ ने इस बात इनकार किया कि उनकी फ़िल्म जापानी उपन्यास और फ़िल्म का रूपांतरण यह प्रति है। टीकाकार नंदिनी रामनाथ ने उल्लेख किया कि कैसे जापानी उपन्यास द्वारा मामूली प्रेरणा से इनकार करना अंदर की फ़िल्म की कहानी के समानांतर है, क्योंकि जीतू जोसेफ की उपलब्धि एक बुद्धिमान अवधारणा को उठाने के इसे इतनी प्रभावी ढंग से स्थानांतरित करने में निहित है कि लिंक जापानी उपन्यास के लिए तब तक तब तक कमज़ोर दिखाई देती है जब तक कि बारीकी से जाँच की गई। दृश्यम एक पूर्ण अपराध के बारे में एकदम सही अपराध है और इसके निर्देशक की एलिबी लगभग उतनी ही वायुरोधी है जितनी कि इशिगामी ने आयुष को और मिसाते के लिए बन गई बनाने के लिए बनाई है।
दृश्यम को उत्तर प्रदेश में कर मुक्त घोषित किया गया था। दृश्यम की संगीत विशाल भारद्वाज ने दिया है और बोल गुलजार ने लिखे हैं। एस किंग द्वारा किया गया कार्बन कॉपी नामक एक गीत सात जुलाई 2015 को जारी किया गया था। दृश्यम संगीत अधिकार की म्यूजिक कंपनी द्वारा अधिग्रहित किए गए हैं। दृश्यम इकतीस जुलाई 2015 को भारत में तेईस सौ पैंसठ स्क्रीनों पर रिलीज हुई थी। स्वागत समारोह आलोचनात्मक स्वीकार्यता। The times of India की मीना अय्यर ने फिल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, इसे एक suspense drama with a nail biting climax बताया। अय्यर ने सलगांवकर परिवार के कुछ लोगों के लिए कास्टिंग विकल्पों की आलोचना की, लेकिन देवगन और तब्बू के प्रदर्शन की प्रशंसा की। अजय, जो यहां शिकार में संरक्षक पिता की अप, अपनी भूमिका में चमकता है, तब्बू अपने शिकारी के रूप में उत्कृष्ट है। हालांकि इंडियन एक्सप्रेस ने रीमेक को पाँच में से ढाई स्टार दिए और देवगन और श्रिया सरन के बीच की केमिस्ट्री में दोष पाया, जो उनके किरदार की पत्नी की भूमिका निभा रहे हैं। इंडियन एक्सप्रेस ने देवगन के प्रदर्शन को शिखर और तब्बू के प्रदर्शन को अप एंड डाउन के रूप में वर्णित किया, यह टिप्पणी करते हुए कि वह कई बार कठोर हो जाती है। हिंदुस्तान टाइम्स के रोहित वत्स ने फिल्म को आश्चर्यजनक मनोरंजक के किनारे की सीट चौंकाने वाला मनोरंजन की बताते हुए इसे पाँच सितारे में से साढ़े तीन सितारे का मूल्यांकन किया। सस्पेंस थ्रिलर के रूप में सफल होने के लिए वत्स ने फिल्म की प्रशंसा की। रेडिफ के राजा सेन ने फिल्म को पाँच सितारे में से ढाई सितारे की रेटिंग दी, यह देखते हुए कि फिल्म की गति बहुत धीमी गति से शुरू होती है। सेन ने तब्बू के चरित्र को इंस्पेक्टर जनरल नायर के रूप में बदमाश सुपरस्टार के रूप में वर्णित किया, लेकिन कुल मिलाकर महसूस किया कि फिल्म बेकार ढंग से लिखी गई है, स्वाद के साथ जो लड़की का लगता है। इसके विपरीत बॉलीवुड हंगामा ने फिल्म को पाँच में से चार सितारे दिए और नहीं सीन के समान गति और स्क्रिप्ट की समस्या पर ध्यान दें। फिल्म में एक भी क्षण नहीं है जिसमें कोई अंतराल नहीं है। जहां तक तड़का हुआ पटकथा अप्रसिद्ध है। यह हर आप जानते हैं कि क्या हुआ था, लेकिन फिर भी आपको एक सवारी के लिए जाया जाता है और आप उस पर विश्वास करना शुरू कर देते हैं। लेकिन ग्लैमर के मार्टिन डिसूज़ा ने इसे पाँच में से चार स्टार दिए और कहा, दृश्यम एक स्पॉट ऑन क्राइम थ्रिलर जिसमें कुछ दिल से आपके मुँह झन है। यह पोडोलिम नामक एक बाने गांव में स्थापित है। उत्तरी गांव की पूरी पटकथा के बारे में संतोषजनक बात यह है कि विजय पर्दे पर जो कर रहे हैं वही आप अपने परिवार के लिए करेंगे। कुछ भी काम नहीं, आखिरकार परिवार ही हमारे पास है। सुभाष के झा ने के इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, निशिकांत कामत की दृश्यम एक पूर्ण विजेता है। यह न केवल एक उल्लेखनीय गूंजने वाला रीमेक है, बल्कि एक अनूठा स्टैंड अलोन अनुभव भी है। गल्फ न्यूज की सुचित्रा बाज बाजपेयी चौधरी ने इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, कहानी में कोई ढीली सिले ढीली सिरे नहीं है। हर चरित्र, हर स्थिति सुनियोजित है और पूर्णता के लिए कल्पना की जाती है। पृष्ठभूमि स्कोर की एक गीत के बावजूद विचारोत्तेजक है। पात्रों के आधार को उजागर उजागर करने के लिए उल्लेखनीय रूप से भूलने योग्य लग रहा था। The free press की जनरल अफेयर्स ब्यूरो ने कहा, क्लाइमेक्स बहुत ही शानदार और देखने लायक है और इंतजार करने लायक है। अभिनय लिहाज से अजय बहुत अच्छी है, साथ ही तब्बू भी श्रिया और बेटियों ने भी शानदार अभिनय किया है और अपने किरदारों के साथ न्याय किया है। फिल्म का निर्देशन और पटकथा बहुत अच्छी है, जबकि संगीत ठीक है। मैं कहूंगा कि फिल्म अवश्य देखनी चाहिए। समीक्षा समूह के वेबसाइट रॉटन टोमेटोज ने बताया कि अस्सी समीक्षकों ने पैंसठ दस औसत रेटिंग के साथ पंद्रह समीक्षाओं के आधार पर फिल्म को सकारात्मक समीक्षा दी है। अपने पहले सप्ताह के अंत तक दृश्यम ने लगभग चार सौ तिरसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। फिल्म ने घरेलू बॉक्स ऑफिस पर तेरह दिनों में छह सौ उनतीस मिलियन की कमाई की। अपने दूसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग चौंसठ सत्रह करोड़ मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने तीसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग छह सौ सतासी मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने पांचवें सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ सत्तावन मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने छठे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ पैंसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। इसने अपने रन के अंत तक भारतीय बॉक्स ऑफिस पर कुल इक्यानवे सत्तानवे करोड़ की मिलियन की भारत की कमाई की। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फिल्म ने सात हफ्तों में से एक सौ पचपन मिलियन यूएस मिलियन की संग्रह किया और दुनिया भर में कुल मिलाकर ग्यारह बिलियन की यूएस चौदह मिलियन की कुल कमाई तक पहुंच गई।
परिणाम निष्पादन करना। मूल मलयालम फ़िल्म दृश्यम के सीक्वल की शानदार सफलता के बाद एक सीक्वल की पुष्टि और घोषणा की गई, जो फरवरी 2021 में रिलीज़ हुई थी। रीमेक प्रीक्वल का निर्देशन निशिकांत का, कामत ने किया था, लेकिन अगस्त 2020 में उनकी मृत्यु के बाद रीमेक सीक्वल का निर्देशन निर्माता कुमार मंगत पाठक के बेटे अभिषेक पाठक करेंगे। पाठक करेंगे। रीमेक के सीक्वल, जिसका शीर्षक दृश्यम भी है, में प्रीक्वल के से पूरी कास्ट होगी। अजय देवगन, तब्बू, श्रिया सरन, इशिता दत्ता, मृणाल जाधव और रजत कपूर अक्षय खन्ना के साथ साथ अपनी अपनी भूमिकाओं को दोहराएँगे। रीमेक सीक्वल की भूमिका फोटोग्राफी फरवरी 2022 में शुरू हुई और फ़िल्म 21 जून 2022 को हैदराबाद में लपेटी गई है। यह 18 नवंबर 2022 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज़ होगी। प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार के पूछताछ के लिए बुलाती है। यह भविष्यवाणी करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी, विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी अपनी कहानियों पर अड़ा रहते हैं और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पंजिम यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उनका परिस्थितियों में मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना दिन विजय ने टिकट और बिल के लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था। इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों को अनजाने में झूठ बोल रहा था। मीरा ने सलगावर के परिवार को गिरफ़्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए कुल बल बल उपयोग करती है। इस बीच मीरा के सैम की दोस्त एलेक्स से सैम और अंजू के उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते हुए देखा। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों के एक कुत्ते से शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों को शारीरिक शोषण किया, जिससे क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया, लेकिन विजय के ससुराल वाले गायतोंडे के पीटने के लिए छट खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे ने निलंबित कर दिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच की टीम को स्थानांतरित कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत से प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है कि उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए से बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश के वीडियो क्लिप और उनके बेटे की आशीष और विकृत व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं, वे यह भी बताते हुए कि मीरा के भी भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय के गुप्त रूप से सैम की मारने की बात कबूल कर ली। वह भी माफ़ी भी माँगता है और उन्हें समझता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय की आंखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह वर्णित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बना जा सकता है कि वह निश्चित रूप से पता लगाएगा। सी बिंदु और सी बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने शहरवासियों से रक्षा करेगा। एक फ्लैशबैक खोलते हैं जब विजय वर्तमान समय से पुलिस स्टेशन के बाहर निकलता है। यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव के दफनाया था, जबकि यह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है, फिल्म का अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है, लेकिन के लिए अपने क्षेत्र में गाड़ देती है, जिसे अनु द्वारा देखा जाता है। सुबह जब वह काम से लौटता है तो नंदिनी विजय को घटना का घटना के बारे में बताती है और वह अपने परिवार को पुलिस से बचाने के एक तरीका खोजता है। वह टूटे हुए सेल फोन को हटा देता है और सैम की कार का निपटान करता है, जिसे सब इंस्पेक्टर लक्ष्मीकांत गायतोंडे द्वारा देखा जाता है, जो विजय के खिलाफ है। अगले दिन विजय अपने परिवार को पणजी की यात्रा पर ले जाता है, जहां वे एक आश्रम जाते हैं, एक फिल्म देखते हैं और एक रेस्तरां में भोजन करते हैं। लेकिन मीरा को पता चलता है कि उसका बेटा लापता हो गया है, एक जांच शुरू करती है।
प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार को पूछताछ के लिए बुलाती है, यह भविष्यवाणी करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी। विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी अपनी कहानियों पर अड़ा अड़ा रहता है और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पंजिम यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उन प्रतिष्ठानों के मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना के दिन विजय ने टिकट और बिल ले लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था। इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों अनजाने में झूठ बोल रहा था। मीरा सलगवार परिवार को गिरफ्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए कबूल कर क्रूर बल का उपयोग करती है। इस बीच मीरा को सैम के दोस्तों एलेक्स से सैम और अंजू को उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते देखा है। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों को एक कुत्ते का शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों का शरीर शोषण किया, जिसे क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया, लेकिन विजय ससुराल वाले जवाब कार्रवाई करते हैं और एक भीड़ गायतोंडे के पीटने के लिए उठ खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे के निलंबित कर दिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच टीम को स्थानांतरित किया कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए उसे बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश वीडियो क्लिप और उनके बेटे के अशिष्ट और विकृत व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं, वे यह भी बताते हैं कि वे मीरा के भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय ने गुप्त रूप से सैम को मारने की बात कबूल कर ली। वह माफी भी माँगता है और उन्हें समझता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय के आँखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह नवनिर्मित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बनाया जा सकता है और वह निश्चित रूप से पता लगाएगा। जिस बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने विश्वासियों की रक्षा करेगा। एक फ्लैशबैक के खेलता है जब विजय वर्तमान समय में पुलिस स्टेशन से बाहर निकलता है, यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव को दफनाया था, जबकि वह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है और फिल्म अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है। फेंकना उत्पादन कर। अक्टूबर 2014 में यह घोषणा की गई थी कि सैफ अली खान मुख्य भूमिका निभाएंगे और 2013 में मलयालम प्रवृत्ति में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। ऐसी भी खबरें थीं कि अक्षय कुमार मुख्य भूमिका निभाएंगे, लेकिन नवंबर 2014 में यह घोषणा की गई कि अजय देवगन 2013 की फिल्म दृश्यम की हिंदी रीमेक है रीमेक में अभिनय करेंगे, जिसे वायाकॉम अठारह मोशन द्वारा निर्मित किया जाएगा। चित्रमाला स्टूडियो के सहयोग से और निशिकांत कामत द्वारा निर्देशित। तब योजनाएं थीं कि देवगन 2013 की फिल्म में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। बाद में यह घोषणा की गई कि तब्बू एक पुलिस वाले मीरा देशमुख की भूमिका निभाएंगी और श्रिया सरन अजय देवगन की पत्नी की भूमिका निभाएंगी। फिल्म में संपादन करना। फिल्म के लिए प्रधान फोटोग्राफी फरवरी 2015 में शुरू होने वाली थी। वायाकॉम अठारह मोशन की पिक्चर्स के मुख्य परिचालन अधिकारी अर्जित आधारे ने कहा, दृश्यम एक प्रतिष्ठित फिल्म है जो आपको देखने के बाद लंबे समय तक मंत्रमुग्ध और उत्सुक रहती है। इसका बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड मलयालम और तेलुगु अपने लिए बोलते हैं अभिनेता अजय देवगन अपनी आगामी फ़िल्म शिवाय के लिए बर्फ के दृश्यों की शूटिंग के लिए कनाडा में थे, लेकिन हाल की बर्फ की स्थिति ने उन्हें उस फ़िल्म को फिर से शेड्यूल किया और इसके बजाय दृश्यम शुरू करने के लिए भारत लौट आए। फ़िल्म का पहला बीस दिवसीय शूटिंग शेड्यूल तेरह मार्च 2015 को गोवा में शुरू हुआ और एक अप्रैल 2015 को समाप्त हुआ। फ़िल्म का दूसरा शेड्यूल अप्रैल के दूसरे सप्ताह में शुरू हुआ। फ़िल्म का पहला लुक उनतीस मई 2015 को जारी किया गया था। हिंदी रीमेक की घोषणा पर फ़िल्म निर्माता एकता कपूर ने मलयालम फ़िल्म के निर्माताओं को कानूनी नोटिस भेजा है। एकता कपूर ने जापानी लेखक केंगो हिगशिनो की किताब the devotion of inspector X के फ़िल्म अधिकार हासिल कर लिए और उनकी कानूनी हासिल कर लिए और उनकी कानूनी की टीम ने दावा की दावा किया। दृश्यम उपन्यास का एक फ़िल्म रूपांतरण है जिसके लिए उन्होंने अधिकार खरीदे। हालाँकि मूल्य दृश्यम की निर्देशक और पटकथा लेखक जीतू जोसेफ ने इस बात इनकार किया कि उनकी फ़िल्म जापानी उपन्यास और फ़िल्म का रूपांतरण यह प्रति है। टीकाकार नंदिनी रामनाथ ने उल्लेख किया कि कैसे जापानी उपन्यास द्वारा मामूली प्रेरणा से इनकार करना अंदर की फ़िल्म की कहानी के समानांतर है, क्योंकि जीतू जोसेफ की उपलब्धि एक बुद्धिमान अवधारणा को उठाने के इसे इतनी प्रभावी ढंग से स्थानांतरित करने में निहित है कि लिंक जापानी उपन्यास के लिए तक तक तब तक कमज़ोर दिखाई देती है जब तक कि बारीकी से जाँच की गई। दृश्यम एक पूर्ण अपराध के बारे में एकदम सही अपराध है और इसके निर्देशक की एलिबी लगभग उतनी ही वायुरोधी है जितनी कि इशिगामी ने आयुष को और मिसाते के लिए बन गई बनाने के लिए बनाई है। दृश्यम को उत्तर प्रदेश में कर मुक्त घोषित किया गया था। दृश्यम की संगीत विशाल भारद्वाज ने दिया है और बोल गुलजार ने लिखे हैं। एस किंग द्वारा किया गया कार्बन कॉपी नामक एक गीत सात जुलाई 2015 को जारी किया गया था। दृश्यम संगीत अधिकार की म्यूज़िक कंपनी द्वारा अधिग्रहित किए गए हैं। दृश्यम इकतीस जुलाई 2015 को भारत में तेईस सौ पैंसठ स्क्रीनों पर रिलीज़ हुई थी। स्वागत समारोह आलोचनात्मक स्वीकार्यता The times of India की मीना अय्यर ने फिल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, इसे एक suspense drama with a nail biting climax बताया। अय्यर ने सलगांवकर परिवार के कुछ लोगों के लिए कास्टिंग विकल्पों की आलोचना की, लेकिन देवगन और तब्बू के प्रदर्शन की प्रशंसा की। अजय, जो यहां शिकार में संरक्षक पिता की अप, अपनी भूमिका में चमकता है, तब्बू अपने शिकारी के रूप में उत्कृष्ट है। हालांकि इंडियन एक्सप्रेस ने रीमेक को पाँच में से ढाई स्टार दिए और देवगन और श्रिया सरन के बीच की केमिस्ट्री में दोष पाया, जो उनके किरदार की पत्नी की भूमिका निभा रहे हैं। इंडियन एक्सप्रेस ने देवगन के प्रदर्शन को शिथिल और तब्बू के प्रदर्शन को अप एंड डाउन के रूप में वर्णित किया, यह टिप्पणी करते हुए कि वह कई बार कठोर हो जाती है। हिंदुस्तान टाइम्स के रोहित वत्स ने फिल्म को आश्चर्यजनक मनोरंजन के किनारे की सीट चौंकाने वाला मनोरंजन की बताते हुए इसे पाँच सितारे में से साढ़े तीन सितारे का मूल्यांकन किया। सस्पेंस थ्रिलर के रूप में सफल होने के लिए वत्स ने फिल्म की प्रशंसा की। रेडिफ के राजा सेन ने फिल्म को पाँच सितारे में से ढाई सितारे की रेटिंग दी, यह देखते हुए कि फिल्म की गति बहुत धीमी गति से शुरू होती है। सेन ने तब्बू के चरित्र को इंस्पेक्टर जनरल नायर ने के रूप में बदमाश सुपरस्टार के रूप में वर्णित किया, लेकिन कुल मिलाकर महसूस किया कि फिल्म बेकार ढंग से लिखी गई है। स्वाद के साथ जो लड़की का लगता है। इसके विपरीत बॉलीवुड हंगामा ने फिल्म को पाँच में से चार सितारे दिए और नहीं सेन के सामान गति और स्क्रिप्ट की समस्या पर ध्यान दें। फिल्म में एक भी क्षण नहीं है जिसमें कोई अंतराल नहीं है। जहां तक तड़का हुआ पटकथा अप्रसिद्ध है। यह हर आप जानते हैं कि क्या हुआ था, लेकिन फिर भी आपको एक सवारी के लिए जाया जाता है और आप उस पर विश्वास करना शुरू कर देते हैं। लेकिन ग्लैमर के मार्टिन ने डिसूज़ा ने इसे पाँच में से चार स्टार दिए और कहा, दृश्यम एक स्पॉट ऑन क्राइम थ्रिलर जिसमें कुछ दिल से आपके मुँह क्षण है। यह पोडोलिम नामक एक बौने गांव में स्थापित है। उत्तरी गांव की पूरी पटकथा के बारे में संतोषजनक बात यह है कि विजय पर्दे पर जो कर रहे हैं वही आप अपने परिवार के लिए करेंगे। कुछ भी कम नहीं, आखिरकार परिवार ही हमारे पास है। सुभाष के झा ने इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, निशिकांत कामत की दृश्यम एक पूर्ण विजेता है। यह न केवल एक उल्लेखनीय गूंजने वाला रीमेक है, बल्कि एक अनूठा स्टैंड अलोन अनुभव भी है। गल्फ न्यूज़ की सुचित्रा बाज।
बाजेपी चौधरी ने इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, कहानी में कोई ढीली सिले ढीली सिरे नहीं है। हर चरित्र, हर स्थिति सुनियोजित है और पूर्णता के लिए कल्पना की जाती है। पृष्ठभूमि स्कोर की एक गीत के बावजूद विचार तेज है। पात्रों के आघात को उजागर उजागर करने के लिए उल्लेखनीय रूप से भूलने योग्य लग रहा था। The free press की जनरल अफेयर्स ब्यूरो ने कहा, क्लाइमेक्स बहुत ही शानदार और देखने लायक है और इंतजार करने लायक है। अभिनय लिहाज से अजय बहुत अच्छी है, साथ ही तब्बू भी श्रिया और बेटियों ने भी शानदार अभिनय किया है और अपने किरदारों के साथ न्याय किया है। फिल्म का निर्देशन और पटकथा बहुत अच्छी है, जबकि संगीत ठीक है। मैं कहूंगा कि फिल्म अवश्य देखनी चाहिए। समीक्षा समूह के वेबसाइट रॉटन टोमेटोज ने बताया कि अस्सी समीक्षकों ने पैंसठ दस औसत रेटिंग के साथ पंद्रह समीक्षाओं के आधार पर फिल्म को सकारात्मक समीक्षा दी है। अपने पहले सप्ताह के अंत तक दृश्यम ने लगभग चार सौ तिरसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। फिल्म ने घरेलू बॉक्स ऑफिस पर तेरह दिनों में छह सौ उनतीस मिलियन की कमाई की। अपने दूसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग चौंसठ सत्रह करोड़ मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने तीसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग छह सौ सतासी मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने पांचवें सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ सत्तावन मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने छठे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ पैंसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। इसने अपने रन के अंत तक भारतीय बॉक्स ऑफिस पर कुल इक्यानवे संतानवे करोड़ की मिलियन की भारत की कमाई की। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फिल्म ने सात हफ्तों में से एक सौ पचपन मिलियन यूएस मिलियन की संग्रह किया और दुनिया भर में कुल मिलाकर ग्यारह बिलियन की यूएस चौदह मिलियन की कुल कमाई तक पहुंच गई। परिणाम निष्पादन करना। मूल मलयालम फिल्म दृश्यम के सीक्वल की शानदार सफलता के बाद एक सीक्वल की पुष्टि और घोषणा की गई, जो फरवरी 2021 में रिलीज हुई थी। रीमेक प्रीक्वल का निर्देशन निशिकांत का, कामत ने किया था, लेकिन अगस्त 2020 में उनकी मृत्यु के बाद रीमेक सीक्वल का निर्देशन निर्माता कुमार मंगत पाठक के बेटे अभिषेक पाठक करेंगे।
पाठक करेंगे। रीमेक के सीक्वल, जिसका शीर्षक दृश्यम भी है, में प्रीक्वल के से पूरी कास्ट होगी। अजय देवगन, तब्बू, श्रिया सरन, इशिता दत्ता, मृणाल जाधव और रजत कपूर अक्षय खन्ना के साथ साथ अपनी अपनी भूमिकाओं को दोहराएँगे। रीमेक सीक्वल की भूमिका फोटोग्राफी फरवरी 2022 में शुरू हुई और फिल्म 21 जून 2022 को हैदराबाद में लपेटी गई है। यह 18 नवंबर 2022 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज होगी। प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार के पूछताछ के लिए बुलाती है। यह भविष्यवाणी करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी, विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी अपनी कहानियों पर अड़ा रहते हैं और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पश्चिम यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उनका प्रतिष्ठानों में मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना के दिन विजय ने टिकट और बिल के लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था। इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों को अनजाने में झूठ बोल रहा था। मीरा ने सलगांवकर के परिवार को गिरफ्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए कुल बल उपयोग करती है। इस बीच मीरा के सैम की दोस्त एलेक्स से सैम और अंजू के उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते हुए देखा। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों के एक कुत्ते से शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों को शारीरिक शोषण किया, जिससे क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया। लेकिन विजय के ससुराल वाले गायतोंडे के पीटने के लिए छट खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे ने निलंबित कर दिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच की टीम को स्थानांतरित कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत से प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है कि उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए से बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश के वीडियो क्लिप और उनके बेटे की आशीष और विकृत व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं, वे यह भी बताते हुए कि मीरा के भी भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय के गुप्त रूप से स्वयं की मारने की बात कबूल कर ली। वह भी माफ़ी भी माँगता है और उन्हें समझता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय की आँखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह वर्णित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बना जा सकता है कि वह निश्चित रूप से पता लगाएगा। सी बिंदु और सी बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने शहरवासियों से रक्षा करेगा। एक फ्लैशबैक खोलते हैं जब विजय वर्तमान समय से पुलिस स्टेशन के बाहर निकलता है। यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव के दफनाया था, जबकि यह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है, फिल्म का अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है, लेकिन में गाड़ देती। सेवा चलाने वाले कंटेंट बिजनेसमैन है। उनका विवाह नंदिनी से हुआ है और उनकी दो बेटियाँ हैं, जिनका नाम अंजू उनकी दत्तक बेटी बारहवीं कक्षा की छात्रा और अनु एक कक्षा का छह की छात्रा है। उनकी दिलचस्पी सिर्फ फिल्में में देखने में है। उन्होंने फिल्म से सीखे तरीके की मदद से लोगों की मदद करने के लिए अपने क्षेत्र में बहुत प्रसिद्ध और समर्थन प्राप्त किया है। विजय एक सलगावर एक अनाथ है जिसने चौथी कक्षा के बाद स्कूल छोड़ दिया। अब वह गोवा में केबल टीवी से सेवा चलाने के कंटेंट बिजनेसमैन है। उनका विवाह नंदिनी से हुआ है और उनकी दो बेटियाँ हैं, जिनका नाम अंजू उनकी दत्तक के बेटी बारहवीं कक्षा की छात्रा है और अनु एक कक्षा का छात्रा है। उनकी दिलचस्पी सिर्फ फिल्म के देखने में है। उन्होंने फिल्मों में से सीखे तरीकों की मदद के लोगों से मदद करने के लिए अपने क्षेत्र में बहुत प्रसिद्ध और समर्थन प्राप्त किया है। एक प्रकृति शिविर के दौरान जिसमें अंजू भाग लेती है, एक छिपा हुआ सेल्फ फ़ोन कैमरे अंजू को उसके पकड़ते, हटाते हुए और बाथरूम में स्नान करते हुए रिकॉर्ड करता है। अपराधी समीर सैम देशमुख गोवा पुलिस के महानिरीक्षक के मीरा देशमुख का पुत्र है। सैम एक दिन यौन संबंधों के लिए अंजू को ब्लैकमेल में करने के लिए आता है। उसी रात उसके घर पर आता है जब नंदिनी भी आती है। इसकी सूचना उनकी बेटी ने दी। नंदिनी सैम से उनके परिवार को अकेला छोड़ने की विनती करती है, लेकिन सैम वीडियो क्लिप को हटाने से इनकार कर देता है जब तक कि उसकी यौन मांग पूरी नहीं हो जाती। नंदिनी उसे अंजू को अकेला छोड़ने के लिए कहती है और सैम कहता है कि वह इस एक शर्त पर करेगा, नंदिनी को उसके साथ यौन संबंध रखना चाहिए। अपमानजनक सेल फोन तोड़ने के प्रयास में अंजू सैम पर एक लीड पाइप के साथ एक स्विंग लेती है, लेकिन वह उसे सिर में मारती है जिससे उसे तुरंत मार दिया जाता है। वे उसके शरीर के छिपावड़े में एक खाद के गड्ढे में गाड़ देती है जिसे अनु द्वारा देखा जाता है। सुबह जब वह काम से लौटता है तो नंदिनी विजय को घटना का घटना के बारे में बताती है और वह अपने परिवार को पुलिस से बचाने के एक तरीका खोजता है। वह टूटे हुए सेल फोन को हटा देता है और सैम की कार का निपटान करता है, जिसे सब इंस्पेक्टर लक्ष्मीकांत गायतोंडे द्वारा देखा जाता है, जो विजय के खिलाफ है। अगले दिन विजय अपने परिवार को पणजी की यात्रा पर ले जाता है, जहां वे एक आश्रम जाते हैं, एक फिल्म देखते हैं और एक रेस्तरां में भोजन करते हैं। लेकिन मीरा को पता चलता है कि उसका बेटा लापता हो गया है, एक जांच शुरू करती है। प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार को पूछताछ के लिए बुलाती है, यह भविष्यवाणी करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी। विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी अपनी कहानियों पर अड़ा अड़ा रहता है और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पणजी यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उन प्रतिष्ठानों के मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना के दिन विजय ने टिकट और बिल ले लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था।
इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों अनजाने में झूठ बोल रहा था। मीरा सलगवार परिवार को गिरफ्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए कबूल कर क्रूर बल का उपयोग करती है। इस बीच मीरा को सैम के दोस्तों एलेक्स से सैम और अंजू को उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते देखा है। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों को एक कुत्ते का शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों का शरीर शोषण किया, जिसे क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया, लेकिन विजय ससुराल वाले जवाब कार्रवाई करते हैं और एक भीड़ गायतोंडे के पीटने के लिए उठ खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे के निलंबित कर दिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच टीम को स्थानांतरित किया कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए उसे बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश वीडियो क्लिप और उनके बेटे के अशिष्ट और विकृत व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं। वे यह भी बताते हैं कि वे मीरा के भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय ने गुप्त रूप से सैम को मारने की बात कबूल कर ली। वह माफी भी मांगता है और उन्हें समझता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय के आंखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह नवनिर्मित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बनाया जा सकता है और वह निश्चित रूप से पता लगाएगा। जिस बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने सवासियों की रक्षा करेगा। एक फ्लैश के खेलता है जब विजय वर्तमान समय में पुलिस स्टेशन से बाहर निकलता है, यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव को दफनाया था, जबकि वह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है और फिल्म अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है। फेंकना उत्पादन कर अक्टूबर 2014 में यह घोषणा की गई थी कि सैफ अली खान मुख्य भूमिका निभाएंगे और 2013 में मलयालम प्रवृत्ति में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। ऐसी भी खबरें थीं कि अक्षय कुमार मुख्य भूमिका निभाएंगे, लेकिन नवंबर 2014 में यह घोषणा की गई कि अजय देवगन 2013 की फिल्म दृश्यम की हिंदी रीमेक है रीमेक में अभिनय करेंगे, जिसे वायाकॉम अठारह मोशन द्वारा निर्मित किया जाएगा। चित्रमाला स्टूडियो के सहयोग से और निशिकांत कामत द्वारा निर्देशित। तब योजनाएं थीं कि देवगन 2013 की फिल्म में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। बाद में यह घोषणा की गई कि तब्बू एक पुलिस वाले मीरा देशमुख की भूमिका निभाएंगी और श्रिया सरन अजय देवगन की पत्नी की भूमिका निभाएंगी। फिल्म में संपादन करना। फिल्म के लिए प्रधान फोटोग्राफी फरवरी 2015 में शुरू होने वाली थी। वायाकॉम अठारह मोशन की पिक्चर्स के मुख्य परिचालन अधिकारी अर्जित आधारे ने कहा, दृश्यम एक प्रतिष्ठित फिल्म है जो आपको देखने के बाद लंबे समय तक मंत्रमुग्ध और उत्सुक रहती है। इसका बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड मलयालम और तेलुगु अपने लिए बोलते हैं। अभिनेता अजय देवगन अपनी आगामी फिल्म शिवाय के लिए बर्फ के दृश्यों की शूटिंग के लिए कनाडा में थे, लेकिन हाल की बर्फ की स्थिति ने उन्हें उस फिल्म को फिर से शेड्यूल किया और इसके बजाय दृश्यम शुरू करने के लिए भारत लौट आए। फिल्म का पहला बीस दिवसीय शूटिंग शेड्यूल तेरह मार्च 2015 को गोवा में शुरू हुआ और एक अप्रैल 2015 को समाप्त हुआ। फिल्म का दूसरा शेड्यूल अप्रैल के दूसरे सप्ताह में शुरू हुआ। फिल्म का पहला लुक उनतीस मई 2015 को जारी किया गया था। हिंदी रीमेक की घोषणा पर फिल्म निर्माता एकता कपूर ने मलयालम फिल्म के निर्माताओं को कानूनी नोटिस भेजा है। एकता कपूर ने जापानी लेखक केंगो हिगाशिनो की किताब the devotion of inspector X के फिल्म अधिकार हासिल कर लिए और उनकी कानूनी हासिल कर लिए और उनकी कानूनी की टीम ने दावा की दावा किया। दृश्यम उपन्यास का एक फिल्म।
रूपांतरण है जिसके लिए उन्होंने अधिकार खरीदे। हालांकि मूल्य दृश्यम की निर्देशक और पटकथा लेखक जीतू जोसेफ ने इस बात इनकार किया कि उनकी फिल्म जापानी उपन्यास और फिल्म का रूपांतरण यह प्रति है। टीकाकार नंदिनी रामनाथन ने उल्लेख किया कि कैसे जापानी उपन्यास द्वारा मामूली प्रेरणा से इनकार करना अंदर की फिल्म की कहानी के समानांतर है, क्योंकि जीतू जोसेफ की उपलब्धि एक बुद्धिमान अवधारणा को उठाने की इसे इतनी प्रभावी ढंग से स्थानांतरित करने में निहित है कि लिंक जापानी उपन्यास के लिए तक तक तब तक कमजोर दिखाई देती है जब तक कि बारीकी से जांच की गई। दृश्यम एक पूर्ण अपराध के बारे में एकदम सही अपराध है और इसके निर्देशक की एलिबी लगभग उतनी ही वायुरोधी है जितनी कि इशिगामी ने आयुष को और मिसाते के लिए बन गई बनाने के लिए बनाई है। दृश्यम को उत्तर प्रदेश में कर मुक्त घोषित किया गया था। दृश्यम की संगीत विशाल भारद्वाज ने दिया है और बोल गुलजार ने लिखे हैं। एस किंग द्वारा किया गया कार्बन कॉपी नामक एक गीत सात जुलाई दो हज़ार पंद्रह को जारी किया गया था। दृश्यम संगीत अधिकार की म्यूजिक कंपनी द्वारा अधिग्रहित किए गए हैं। दृश्यम इकतीस जुलाई दो हज़ार पंद्रह को भारत में तेईस सौ पैंसठ स्क्रीनों पर रिलीज हुई थी। स्वागत समारोह आलोचनात्मक स्वीकार्यता। The times of India की मीना अय्यर ने फिल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, इसे एक suspense drama with a nail biting climax बताया। अय्यर ने सालगांवकर परिवार के कुछ लोगों के लिए कास्टिंग विकल्पों की आलोचना की, लेकिन देवगन और तब्बू के प्रदर्शन की प्रशंसा की। अजय, जो यहां शिकार में संरक्षक पिता की अप, अपनी भूमिका में चमकता है, तबू अपने शिकारी के रूप में उत्कृष्ट है। हालांकि इंडियन एक्सप्रेस ने रीमेक को पाँच में से ढाई स्टार दिए और देवगन और श्रिया सरन के बीच की केमिस्ट्री में दोष पाया, जो उनके किरदार की पत्नी की भूमिका निभा रहे हैं। इंडियन एक्सप्रेस ने देवगन के प्रदर्शन को शिखर और तब्बू के प्रदर्शन को अप एंड ऑन के रूप में वर्णित किया, यह टिप्पणी करते हुए कि वह कई बार कठोर हो जाती है। हिंदुस्तान टाइम्स के रोहित वत्स ने फिल्म को आश्चर्यजनक मनोरंजन के किनारे की सीट चौंकाने वाला मनोरंजन की बताते हुए इसे पाँच सितारे में से साढ़े तीन सितारे को मूल्यांकन किया। सस्पेंस थ्रिलर के रूप में सफल होने के लिए वत्स ने फिल्म की प्रशंसा की। रेडिफ के राजा सेन ने फिल्म को पाँच सितारे में से ढाई सितारे की रेटिंग दी, यह देखते हुए कि फिल्म की गति बहुत धीमी गति से शुरू होती है। सेन ने तब्बू को चरित्र को इंस्पेक्टर जनरल नायर ने के रूप में बदमाश सुपरस्टार के रूप में वर्णित किया, लेकिन कुल मिलाकर महसूस किया कि फिल्म बेकार ढंग से लिखी गई है। स्वाद के साथ जो लड़की का लगता है। इसके विपरीत बॉलीवुड हंगामा ने फिल्म को पाँच में से चार सितारे दिए और नहीं सेन के सामान गति और स्क्रिप्ट की समस्या पर ध्यान दें। फिल्म में एक भी क्षण नहीं है जिसमें कोई अंतराल नहीं है। जहां तक तड़का हुआ पटकथा अप्रसिद्ध है। यह हर आप जानते हैं कि क्या हुआ था, लेकिन फिर भी आपको एक सवारी के लिए जाया जाता है और आप उस पर विश्वास करना शुरू कर देते हैं। लेकिन ग्लैमर के मार्टिन ने डिसूज़ा ने इसे पाँच में से चार स्टार दिए और कहा, दृश्यम एक स्पॉट ऑन क्राइम थ्रिलर है जिसमें कुछ दिल से आपके मुँह क्षण है। यह पोडोलिम नामक एक बौने गांव में स्थापित है। उत्तरी गांव की पूरी पटकथा के बारे में संतोषजनक बात यह है कि विजय पर्दे पर जो कर रहे हैं वही आप अपने परिवार के लिए करेंगे, कुछ भी कम नहीं, आखिरकार परिवार ही हमारे पास है। सुभाष के झा ने इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, निशिकांत कामत की दृश्यम एक पूर्ण विजेता है। यह न केवल एक उल्लेखनीय गूंजने वाला रीमेक है, बल्कि एक अनूठा स्टैंड अलोन अनुभव भी है। गल्फ न्यूज़ की सुचित्रा बाजपेयी चौधरी ने इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, कहानी में कोई ढीली सिले ढीली सिरे नहीं है, हर चरित्र, हर स्थिति सुनियोजित है और पूर्णता के लिए कल्पना की जाती है। पृष्ठभूमि स्कोर की एक गीत के बावजूद विचारतेज है। पात्रों के आधार को उजागर उजागर करने के लिए उल्लेखनीय रूप से भूलने योग्य लग रहा था। The free press की जनरल अफेयर्स ब्यूरो ने कहा, क्लाइमेक्स बहुत ही शानदार और देखने लायक है।
और इंतजार करने लायक है। अभिनय लिहाज से अजय बहुत अच्छी है, साथ ही तब्बू भी श्रिया और बेटियों ने भी शानदार अभिनय किया है और अपने किरदारों के साथ न्याय किया है। फिल्म का निर्देशन और पटकथा बहुत अच्छी है, जबकि संगीत ठीक है। मैं कहूंगा कि फिल्म अवश्य देखनी चाहिए। समीक्षा समूह के वेबसाइट रॉटन टोमेटोज ने बताया कि 80 समीक्षकों ने पैंसठ दस औसत रेटिंग के साथ पंद्रह समीक्षाओं के आधार पर फिल्म को सकारात्मक समीक्षा दी है। अपने पहले सप्ताह के अंत तक दृश्यम ने लगभग चार सौ तिरसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। फिल्म ने घरेलू बॉक्स ऑफिस पर तेरह दिनों में छह सौ उनतीस मिलियन की कमाई की। अपने दूसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग चौंसठ सत्रह करोड़ मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने तीसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग छह सौ सतासी मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने पांचवें सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ सत्तावन मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने छठे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ पैंसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। इसने अपने रन के अंत तक भारतीय बॉक्स ऑफिस पर कुल इक्यानवे सत्तानवे करोड़ की मिलियन की भारत की कमाई की। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फिल्म ने सात हफ्तों में से एक सौ पचपन मिलियन यूएस मिलियन की संग्रह किया और दुनिया भर में कुल मिलाकर ग्यारह बिलियन की यूएस चौदह मिलियन की कुल कमाई तक पहुंच गई। परिणाम निष्पादन करना। मूल मलयालम फिल्म दृश्यम के सीक्वल की शानदार सफलता के बाद एक सीक्वल की पुष्टि और घोषणा की गई, जो फरवरी 2021 में रिलीज हुई थी। रीमेक प्रीक्वल का निर्देशन निशिकांत का, कामत ने किया था, लेकिन अगस्त 2020 में उनकी मृत्यु के बाद रीमेक सीक्वल का निर्देशन निर्माता कुमार मंगत पाठक के बेटे अभिषेक पाठक करेंगे। पाठक करेंगे रीमेक के सीक्वल, जिसका शीर्षक दृश्यम भी है, में प्रीक्वल के से पूरी कास्ट होगी। अजय देवगन, तब्बू, श्रिया सरन, इशिता दत्ता, मृणाल जाधव और रजत कपूर अक्षय खन्ना के साथ साथ अपनी अपनी भूमिकाओं को दोहराएंगे। रीमेक सीक्वल की भूमिका फोटोग्राफी फरवरी 2022 में शुरू हुई और फिल्म 21 जून 2022 को हैदराबाद में लपेटी गई है। यह 18 नवंबर 2022 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज होगी। प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार के पूछताछ के लिए बुलाती है। यह भविष्यवाणी करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी, विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी अपनी कहानियों पर अड़ा रहते हैं और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पंजिम यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उनका परिस्थितियों में मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना दिन विजय ने टिकट और बिल के लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था। इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों को अनजाने में झूठ बोल रहा था। मीरा ने सलगावर के परिवार को गिरफ्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए कुल बल बल उपयोग करती है। इस बीच मीरा के सैम की दोस्त एलेक्स से सैम और अंजू के उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते हुए देखा। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों के एक कुत्ते से शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों को शारीरिक शोषण किया, जिसने क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया, लेकिन विजय के ससुराल वाले गायतोंडे के पीटने के लिए छट खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे ने निलंबित कर लिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच की टीम को स्थानांतरित कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत से प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है कि उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए से बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश के वीडियो क्लिप और उनके बेटे की आशीष और विकृत व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं। वे यह भी बताते हुए कि मीरा के भी भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय के गुप्त रूप से सैम की मारने की बात कबूल कर ली। वह भी माफ़ी भी मांगता है और उन्हें समझता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय की आंखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह वर्णित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बना जा सकता है कि वह निश्चित रूप से पता लगाएगा सिर्फ बिंदु और।
इसी बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने शहरवासियों से रक्षा करेगा। एक फ्लैशबैक खोलते हैं जब विजय वर्तमान समय से पुलिस स्टेशन के बाहर निकलता है। यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव के दफनाया था, जबकि यह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है, फिल्म का अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है, लेकिन सेवा चलाने वाले बाथरूम में स्नान करते हुए रिकॉर्ड करता है। अपराधी समीर सैम देशमुख गोवा पुलिस के महानिरीक्षक के मीरा देशमुख का पुत्र है। सैम एक दिन यौन संबंधों के लिए अंजू को ब्लैकमेल करने के लिए आता है। उसी रात उसके घर पर आता है जब नंदिनी भी आती है। इसकी सूचना उनकी बेटी ने दी। नंदिनी सैम से उनके परिवार को अकेला छोड़ने की विनती करती है, लेकिन सैम वीडियो क्लिप को हटाने से इनकार कर देता है जब तक कि उसकी यौन मांग पूरी नहीं हो जाती। नंदिनी उसे अंजू को अकेला छोड़ने के लिए कहती है और सैम कहता है कि वह इस एक शर्त पर करेगा, नंदिनी को उसके साथ यौन संबंध रखना चाहिए। अपमानजनक सेल फोन तोड़ने के प्रयास में अंजू सैम पर एक लीड पाइप के साथ एक स्विंग लेती है, लेकिन वह उसे सिर में मारती है, जिससे उसे तुरंत मार दिया जाता है। वे उसके शरीर के छिपावड़े में एक खाद के गड्ढे में गाड़ देती है, जिसे अनु द्वारा देखा जाता है। सुबह जब वह काम से लौटता है तो नंदिनी विजय को घटना का घटना के बारे में बताती है और वह अपने परिवार को पुलिस से बचाने के एक तरीका खोजता है। वह टूटे हुए सेल फोन को हटा देता है और सैम की कार का निपटान करता है, जिसे सब इंस्पेक्टर लक्ष्मीकांत गायतोंडे द्वारा देखा जाता है, जो विजय के खिलाफ है। अगले दिन विजय अपने परिवार को पणजी की यात्रा पर ले जाता है, जहां वे एक आश्रम जाते हैं, एक फिल्म देखते हैं और एक रेस्तरां में भोजन करते हैं। लेकिन मीरा को पता चलता है कि उसका बेटा लापता हो गया है, एक जांच शुरू करती है। प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार को पूछताछ के लिए बुलाती है, यह भविष्यवाणी करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी। विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी-अपनी कहानियों पर अड़ा अड़ा रहता है और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पंजिम यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उन प्रतिष्ठानों के मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना के दिन विजय ने टिकट और बिल ले लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था। इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों अनजाने में झूठ बोल रहा था। मीरा सलगवार परिवार को गिरफ्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायतोंडे सच्चाई को हराने के लिए कबूल कर क्रूर बल का उपयोग करती है। इस बीच मीरा को सैम के दोस्तों एलेक्स से सैम और अंजू को उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते देखा है। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों को एक कुत्ते का शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों का शरीर शोषण किया, जिसे क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया, लेकिन विजय ससुराल वाले जवाब कार्रवाई करते हैं और एक भीड़ गायतोंडे के पीटने के लिए उठ खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे के निलंबित कर दिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच टीम को स्थानांतरित किया कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए उसे बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश वीडियो क्लिप और उनके बेटे के अशिष्ट और विकृत व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं। वे यह भी बताते हैं कि वे मीरा के भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय ने गुप्त रूप से सैम को मारने की बात कबूल कर ली। वह माफी भी मांगता है और उन्हें समझाता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय के आंखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह नवनिर्मित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बनाया जा सकता है और वह निश्चित रूप से पता लगाएगा। जिस बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने शहवासियों की रक्षा करेगा। एक फ्लैशबैक खेलता है जब विजय वर्तमान समय में पुलिस स्टेशन से बाहर निकलता है, यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव को दफनाया था, जबकि वह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है और फिल्म अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है। फेंकना उत्पादन कर। अक्टूबर 2014 में यह घोषणा की गई थी कि सैफ अली खान मुख्य भूमिका निभाएंगे और 2013 में मलयालम प्रवृत्ति में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। ऐसी भी खबरें थीं कि अक्षय कुमार मुख्य भूमिका निभाएंगे, लेकिन नवंबर 2014 में यह घोषणा की गई कि अजय देवगन 2013 की फिल्म दृश्यम की हिंदी रीमेक है रीमेक में अभिनय करेंगे, जिसे वायाकॉम अठारह मोशन द्वारा निर्मित किया जाएगा। चित्रमाला स्टूडियो के सहयोग से और निशिकांत कामत द्वारा निर्देशित। तब योजनाएं थीं कि देवगन 2013 की फिल्म में मोहनलाल द्वारा निभाई गई भूमिका को फिर से निभाएंगे। बाद में यह घोषणा की गई कि तब्बू एक पुलिस वाले मीरा देशमुख की भूमिका निभाएंगी और श्रिया सरन अजय देवगन की पत्नी की भूमिका निभाएंगी। फिल्म में संपादन करना। फिल्म के लिए प्रधान फोटोग्राफी फरवरी 2015 में शुरू होने वाली थी। वायाकॉम अठारह मोशन की पिक्चर्स के मुख्य परिचालन अधिकारी अर्जित अंधारे ने कहा, दृश्यम एक प्रतिष्ठित फिल्म है जो आपको देखने के बाद लंबे समय तक मंत्रमुग्ध और उत्सुक रहती है। इसका बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड मलयालम और तेलुगु अपने लिए बोलते हैं। अभिनेता अजय देवगन अपनी आगामी फिल्म शिवाय के लिए बर्फ के दृश्यों की शूटिंग के लिए कनाडा में थे, लेकिन हाल की बर्फ की स्थिति ने उन्हें उस फिल्म को फिर से शेड्यूल किया और इसके बजाय दृश्यम शुरू करने के लिए भारत लौट आए। फिल्म का पहला बीस दिवसीय शूटिंग शेड्यूल तेरह मार्च 2015 को गोवा में शुरू हुआ और एक अप्रैल 2015 को समाप्त हुआ। फिल्म का दूसरा शेड्यूल अप्रैल के दूसरे सप्ताह में शुरू हुआ। फिल्म का पहला लुक उनतीस मई 2015 को जारी किया गया था। हिंदी रीमेक की घोषणा पर फिल्म निर्माता एकता कपूर ने मलयालम फिल्म के निर्माताओं को कानूनी नोटिस भेजा है। एकता कपूर ने जापानी लेखक केंगो हिगशिनो की किताब the devotion ऑफ इंस्पेक्टर एक्स के फिल्म अधिकार हासिल कर लिए और उनकी कानूनी हासिल के कर लिए और उनकी कानूनी की टीम ने दावा की दावा किया। दृश्यम उपन्यास का एक फिल्म रूपांतरण है जिसके लिए उन्होंने अधिकार खरीदे। हालांकि मूल्य दृश्यम की निर्देशक और पटकथा लेखक जीतू की जोसेफ ने इस बात इनकार किया कि उनकी फिल्म जापानी उपन्यास और फिल्म का रूपांतरण या प्रति है। टीकाकार नंदिनी रामानंद ने उल्लेख किया कि कैसे जापानी उपन्यास द्वारा मामूली प्रेरणा से इनकार करना अंदर की फिल्म की कहानी के समानांतर के है, क्योंकि जीतू जोसेफ की उपलब्धि एक बुद्धिमान अवधारणा को उठाने की इसे इतनी प्रभावी ढंग से स्थानांतरित करने में निहित है कि लिंक जापानी उपन्यास के लिए तक तक तब तक कमजोर दिखाई देती है जब तक कि बरा बारीकी से जांच की गई। दृश्यम एक पूर्ण अपराध के बारे में एकदम सही अपराध है और इसके निर्देशक की एलिबी लगभग उतनी ही वायुरोधी है जितनी कि इशिगामी ने आयुष को और मिसाते के लिए बन गई बनाने के लिए बनाई है। दृश्यम को उत्तर प्रदेश में कर मुक्त घोषित किया गया था। दृश्यम की संगीत विशाल भारद्वाज ने दिया है और बोल गुलजार ने लिखे हैं। एस किंग द्वारा किया गया कार्बन कॉपी नामक एक गीत सात जुलाई दो हज़ार पंद्रह को जारी किया गया था। दृश्यम संगीत अधिकार की म्यूजिक कंपनी द्वारा अधिग्रहित किए गए हैं। दृश्यम इकतीस जुलाई दो हज़ार पंद्रह को भारत में तेईस सौ पैंसठ स्क्रीनों पर रिलीज हुई थी। स्वागत समारोह आलोचनात्मक स्वीकार्यता। The times of India की मीना अय्यर ने फिल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, इसे एक suspense drama with a nail biting climax बताया। अय्यर ने सलगांवकर परिवार के कुछ लोगों के लिए कास्टिंग विकल्पों की आलोचना की, लेकिन देवगन और तब्बू के प्रदर्शन की प्रशंसा की। अजय, जो यहां शिकार में संरक्षक पिता की अप, अपनी भूमिका में चमकता है, तब्बू अपने शिकारी के रूप में उत्कृष्ट है। हालांकि इंडियन एक्सप्रेस ने रीमेक को पाँच में से ढाई स्टार दिए और देवगन और श्रिया सरन के बीच की केमिस्ट्री में दोष पाया, जो उनके किरदार की पत्नी की भूमिका निभा रहे हैं। इंडियन एक्सप्रेस ने देवगन के प्रदर्शन को शिखर और तब्बू के प्रदर्शन को अप एंड डाउन के रूप में वर्णित किया।
यह टिप्पणी करते हुए कि वह कई बार कठोर हो जाती है। हिंदुस्तान टाइम्स के रोहित वत्स ने फिल्म को आश्चर्यजनक मनोरंजक के किनारे की सीट चौंकाने वाला मनोरंजन की बताते हुए इसे पाँच सितारे में से साढ़े तीन सितारे का मूल्यांकन किया। सस्पेंस थ्रिलर के रूप में सफल होने के लिए वत्स ने फिल्म की प्रशंसा की। रेडिफ के राजा सेन ने फिल्म को पाँच सितारे में से ढाई सितारे की रेटिंग दी, यह देखते हुए कि फिल्म की गति बहुत धीमी गति से शुरू होती है। सेन ने तब्बू के चरित्र को इंस्पेक्टर जनरल नायर के रूप में बदमाश सुपरस्टार के रूप में वर्णित किया, लेकिन कुल मिलाकर महसूस किया कि फिल्म बेकार ढंग से लिखी गई है, स्वाद के साथ जो लड़की का लगता है। इसके विपरीत बॉलीवुड हंगामा ने फिल्म को पाँच में से चार सितारे दिए और नहीं सेन के समान गति और स्क्रिप्ट की समस्या पर ध्यान दें। फिल्म में एक भी क्षण नहीं है जिसमें कोई अंतराल नहीं है। जहां तक तड़का हुआ पटकथा अप्रसिद्ध है। यह हर आप जानते हैं कि क्या हुआ था लेकिन फिर भी आपको एक सवारी के लिए जाया जाता है और आप उस पर विश्वास करना शुरू कर देते हैं। लेकिन ग्लैमर के मार्टिन डिसूज़ा ने इसे पाँच में से चार स्टार दिए और कहा, दृश्यम एक स्पॉट ऑन क्राइम थ्रिलर है जिसमें कुछ दिल से आपके मुँह क्षण हैं। यह पोडोलीम नामक एक बौने गाँव में स्थापित है। उत्तरी गाँव की पूरी पटकथा के बारे में संतोषजनक बात यह है कि विजय पर्दे पर जो कर रहे हैं वही आप अपने परिवार के लिए करेंगे, कुछ भी कम नहीं, आखिरकार परिवार ही हमारे पास है। सुभाष के झा ने इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, निशिकांत कामत की दृश्यम एक पूर्ण विजेता है। यह न केवल एक उल्लेखनीय गूंजने वाला रीमेक है, बल्कि एक अनूठा स्टैंड अलोन अनुभव भी है। गल्फ न्यूज़ की सुचित्रा बाजपेयी चौधरी ने इसे पाँच में से साढ़े चार स्टार दिए और कहा, कहानी में कोई ढीली सिरे नहीं है, हर चरित्र, हर स्थिति सुनियोजित है और पूर्णता के लिए कल्पना की जाती है। पृष्ठभूमि स्कोर की एक गीत के बावजूद विचार तेज है। पात्रों के यथार्थ को उजागर करने के लिए उल्लेखनीय रूप से भूलने योग्य लग रहा था। The free press की जनरल अफेयर्स ब्यूरो ने कहा, क्लाइमेक्स बहुत ही शानदार और देखने लायक है।
और इंतजार करने लायक है। अभिनय लिहाज से अजय बहुत अच्छी है, साथ ही तब्बू भी प्रिया और बेटियों ने भी शानदार अभिनय किया है और अपने किरदारों के साथ न्याय किया है। फिल्म का निर्देशन और पटकथा बहुत अच्छी है, जबकि संगीत ठीक है। मैं कहूँगा कि फिल्म अवश्य देखनी चाहिए। समीक्षा समूह के वेबसाइट रॉटन टोमेटोज ने बताया कि 80 समीक्षकों ने पैंसठ दस औसत रेटिंग के साथ पंद्रह समीक्षाओं के आधार पर फिल्म को सकारात्मक समीक्षा दी है। अपने पहले सप्ताह के अंत तक दृश्यम ने लगभग चार सौ तिरसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। फिल्म ने घरेलू बॉक्स ऑफिस पर तेरह दिनों में छह सौ उनतीस मिलियन की कमाई की। अपने दूसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग चौंसठ सत्रह करोड़ मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने तीसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग छह सौ सतासी मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने पाँचवें सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ सत्तावन मिलियन की कमाई कर ली थी। अपने छठे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने लगभग सात सौ पैंसठ मिलियन की कमाई कर ली थी। इसने अपने रन के अंत तक भारतीय बॉक्स ऑफिस पर कुल इक्यानवे सत्तानवे करोड़ की मिलियन की भारत की कमाई की। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फिल्म ने सात हफ्तों में से एक सौ पचपन मिलियन यूएस मिलियन की संग्रह किया और दुनिया भर में कुल मिलाकर ग्यारह बिलियन की यूएस चौदह मिलियन की कुल कमाई तक पहुंच गई। परिणाम निष्पादन करना। मूल मलयालम फिल्म दृश्यम के सीक्वल की शानदार सफलता के बाद एक सीक्वल की पुष्टि और घोषणा की गई, जो फरवरी 2021 में रिलीज हुई थी। रीमेक प्रीक्वल का निर्देशन निशिकांत का, कामत ने किया था, लेकिन अगस्त 2020 में उनकी मृत्यु के बाद रीमेक सीक्वल का निर्देशन निर्माता कुमार मंगत पाठक के बेटे अभिषेक पाठक करेंगे। पाठक करेंगे रीमेक के सीक्वल, जिसका शीर्षक दृश्यम भी है, में प्रीक्वल के से पूरी कास्ट होगी। अजय देवगन, तब्बू, श्रिया सरन, इशिता दत्ता, मृणाल जाधव और रजत कपूर अक्षय खन्ना के साथ साथ अपनी अपनी भूमिकाओं को दोहराएँगे। रीमेक सीक्वल की भूमिका फोटोग्राफी फरवरी 2022 में शुरू हुई और फिल्म 21 जून 2022 को हैदराबाद में लपेटी गई है। यह 18 नवंबर 2022 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज होगी। प्रारंभिक जांच के बाद मीरा विजय और परिवार के पूछताछ के लिए बुलाती है।
यह भविष्य करने के बाद कि पुलिस अंत बुलाएगी, विजय अपने परिवार को बिना संदेह के पूछताछ का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। जब वैयक्तिक रूप से पूछताछ की जाती है तो परिवार अपनी अपनी कहानियों पर अड़ा रहते हैं और पुलिस उनके बहाने में दरार नहीं ढूंढ पाती है। विजय परिवार की पंजिम यात्रा के प्रमाण के रूप में बस टिकट, मूवी टिकट, आवास और रेस्तरां बिल प्रस्तुत करता है। मीरा उनका प्रस्तावों में मालिकों से सवाल करती है जहां वे गए हैं और उनके बयान विजय की बहाना साबित करते हैं। मीरा को पता चलता है कि घटना दिन विजय ने टिकट और बिल के लिया था, मालिकों से परिचित हो गया था और अगले दिन अपने परिवार के साथ यात्रा पर चल गया था। इस प्रकार अपनी बहाना साबित कर रहा था और मालिकों को अनजाने में झूठ बोल रहा था। मीरा ने सलगावर के परिवार को गिरफ्तार कर लिया है और विजय, नंदिनी और अंजू विरोध करने के बावजूद गायटोरे सच्चाई को हराने के लिए गायटोरे सच्चाई को हराने के लिए कुल बल बल उपयोग करती है। इस बीच मीरा के सैम की दोस्त एलेक्स से सैम और अंजू के उसके वीडियो के बारे में पता चलता है। आखिरकार अनु अंदर आती है और बताती है कि उसने खाद के गड्ढे में एक शव को दफन होते हुए देखा। खाद को गड्ढा खोदने के बाद अधिकारियों के एक कुत्ते से शव मिला। विजय मीडिया को रिपोर्ट करता है कि गायतोंडे ने अपनी दोनों बेटियों को शारीरिक शोषण किया, जिसने क्रोधित गायतोंडे ने विजय पर हमले का प्रयास किया, लेकिन विजय के ससुराल वाले गायतोंडे के पीटने के लिए छट खड़ी होती है। घटना के बाद गायतोंडे ने निलंबित कर लिया गया। मीरा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पुलिस स्टेशन की पूरी जांच की टीम को स्थानांतरित कर दिया गया। इस मामले में अब अदालत से प्राधिकरण की आवश्यकता है। जब नंदिनी विजय से पूछती है कि उसने शरीर के साथ क्या किया तो उसने यह कहते हुए से बताने से इनकार कर दिया कि रहस्य उसके दिमाग में रहेगा और उसे बिना किसी निशान के उसके साथ जाना चाहिए। मीरा और उनके पति महेश के वीडियो क्लिप और उनके बेटे की आशीष और विकृत व्यवहार के लिए क्षमा मांगने के लिए समुद्र के किनारे विजय से मिलते हैं और यह पुष्टि करने के लिए कि उनका बेटा जीवित है या नहीं। वे यह भी बताते हुए कि मीरा के भी भाई के साथ रहने के लिए लंदन जा रहे हैं। अंत में विजय के गुप्त रूप से सैम की मारने की बात कबूल कर ली। वह भी माफ़ी भी मांगता है और उन्हें समझता है कि वह अपने परिवार की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। विजय की आंखों में खोलते ही फिल्म वर्तमान दिनों में लौट आती है। वह वर्णित थाने में रजिस्टर पर हस्ताक्षर करता है। हस्ताक्षर करते समय नया निरीक्षक उसे बताता है कि उसे मूर्ख नहीं बना जा सकता है कि वह निश्चित रूप से पता लगाएगा सी बिंदु और सी बिंदु पर विजय मुस्कुराते हुए स्वीकार करता है कि उसे यकीन है कि स्थानीय पुलिस बल अपने शहरवासियों से रक्षा करेगा। एक फ्लैशबैक खोलते हैं जब विजय वर्तमान समय से पुलिस स्टेशन के बाहर निकलता है। यह खुलासा करता है कि विजय ने नए पुलिस स्टेशन के तहत शव के दफनाया था, जबकि यह निर्माणाधीन था। जैसे ही वह सड़क के दोनों ओर देखता है, फिल्म अचानक एक ब्लैकआउट के साथ बंद हो जाती है, लेकिन बाथरूम में स्नान।